ओके, कल तक जो है, हेलो, कल तक मैंने आपको जो है वो पढ़ाया था क्लासिफिकेशन ऑफ कोलाइड्स के बारे में थोड़ा सा, और एक टाइप का क्लासिफिकेशन चल रहा था depending upon the type of particles of disperse phase colloidals are classified into three categories. मतलब कोलाइड्स को पहले अपन ने लायोफिलिक और लायोफोबिक में क्लासिफाई कर लिया था, है ना। अब एक और नया क्लासिफिकेशन कर रहे हैं अपन, जहां पर कि बेस्ड ऑन दी साइज जो है depending upon the type of dispersed phase, किस टाइप का टाइप है डिस्पर्स्ड फेस का, साइज नहीं, टाइप ऑफ डिस्पर्स्ड फेस, हम कोलाइडल पार्टिकल्स को तीन कैटेगरी में बांटते हैं। पहला है multi molecular colloids. Multi molecular colloids में क्या होता है, छोटे-छोटे कई एटम्स आपस में मिलकर के एग्रीगेट बना लेते हैं। मतलब क्या होता है, पार्टिकल जो होते हैं, एटम्स होते हैं, मॉलिक्यूल्स होते हैं, इनका साइज बहुत छोटा होता है। तो ये तो जो है कोलाइड नहीं बनाते, कोलाइड का साइज रिलेटिवली वन नैनोमीटर से लेके थाउजेंड नैनोमीटर तक होना चाहिए। तो कई एटम आपस में मिलकर के कोलाइडल साइज का पार्टिकल बना लेते हैं, और ये जो एक बड़ा पार्टिकल बनता है उसको बोलते हैं मल्टी मॉलिक्यूलर कोलाइड। जैसा कि वर्ड इंडिकेट करता है, मल्टी मॉलिक्यूलर मतलब कई मॉलिक्यूल के जुड़ने से मिलके जो बना हुआ है उसको बोलेंगे मल्टी मॉलिक्यूलर कोलाइडल सिस्टम। जैसे सल्फर का कोलाइडल सिस्टम होता है, जैसे गोल्ड का कोलाइडल सिस्टम होता है, वहां पे कई गोल्ड के एटम आपस में मिलकर के कोलाइडल साइज का पार्टिकल बना लेते हैं। इस बार सल्फर सॉल में कई एसिड के मॉलिक्यूल्स, थाउजेंड्स ऑफ मॉलिक्यूल्स आपस में मिलकर के कोलाइडल साइज का पार्टिकल बना लेते हैं। ठीक है, so that was about multi molecular colloids. क्या सबको बात क्लियर बेटा? मल्टी मॉलिक्यूलर क्या होता है? छोटे छोटे एटम या मॉलिक्यूल आपस में मिलकर के कोलाइडल साइज का पार्टिकल बना लेते हैं। फिर आता है बेटा मैक्रो मॉलिक्यूलर कोलाइडल सिस्टम। अब मैक्रो मॉलिक्यूलर की बात करें तो मैक्रो मॉलिक्यूलर में क्या होता है कि पहले से ही मॉलिक्यूल का साइज बड़ा होता है, मॉलिक्यूल का साइज पहले से ही खूब सारा बड़ा होता है। जैसे कि एग्जाम्पल है natural occurring macromolecules are starch, cellulose, protein, enzymes, इन सब के साइज बहुत बड़े हैं, ये नेचुरल अकरिंग है। जबकि मैन मेड पॉलिथीन हुआ, नायलॉन हुआ, पॉलीस्ट्रीन, सिंथेटिक रबर, आपने पॉलीमर चैप्टर में ये सब नाम पढ़े होंगे, ठीक। तो इन सबसे जब इन सबको एक सूटेबल सॉल्वेंट में जब अपन मिलाते हैं, जब इन सबको अपन एक सूटेबल सॉल्वेंट मिलाते हैं, ये सब क्या है बेटा, मैक्रो मॉलिक्यूल है। इससे पहले अपन ने पढ़ा था छोटे छोटे एटम और मॉलिक्यूल थे जिन्होंने आपस में जुड़ करके बड़ा सा कोलाइडल पार्टिकल बना लिया था। और मैक्रोमोलिकुलर कोलाइड में जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनमें पहले से ही उनका साइज बड़ा होता है खूब सारा, और उनको अपन किसी सूटेबल मीडियम में डाल करके कोलाइडल सिस्टम बना लेते हैं, कोलाइडल सोल्यूशन बना लेते हैं। क्लियर है बेटा इतनी बात सब लोगों को? ओके।
ये जो आ, इसके बाद आता है एसोसिएटेड कोलाइड और मिसेली, एसोसिएटेड कोलाइड या मिसेली। इसमें क्या होता है, इसमें जब अपन there are some substances which at low concentration behaves as normal electrolyte, जब उनके कंसंट्रेशन को बढ़ाया जाता है तो वो कोलाइडल प्रॉपर्टीज दिखाने लग जाते हैं और वो क्या करते हैं, एग्रीगेट हो जाते हैं और एग्रीगेट होकर के मिसेली फॉर्मेशन बना लेते हैं। एक पर्टिकुलर टेम्परेचर के ऊपर मिसेली का फॉर्मेशन होता है, इस टेम्परेचर को बोलते हैं क्राफ्ट टेम्परेचर। पहली बात क्या है कि कुछ सब्सटेंस लो कंसंट्रेशन पर तो टू इलेक्ट्रोलाइट की तरह वर्क करते हैं, लेकिन यदि उनका कंसंट्रेशन बढ़ाया जाए तो वो सब्सटेंसेस पास-पास आ जाएँगे और वो पास-पास आने के कारण उनमें अट्रैक्शन होगा। अट्रैक्शन जब होगा तो वो एक एसोसिएटेड कोलाइड बना लेंगे जिसे हम मिसेली बोलते हैं। वो टेम्परेचर जिसके ऊपर मिसेली का फॉर्मेशन होता है उसको बोलते हैं क्राफ्ट टेम्परेचर, और वो मिनिमम कंसंट्रेशन जिसके ऊपर मिसेली का फॉर्मेशन होता है उस कंसंट्रेशन को बोलते हैं critical micelle concentration. On dilution, यदि डाइल्यूशन किया जाए तो ये कोलाइडल सिस्टम वापस से रिवर्ट बैक हो जाएगा इंडिविजुअल आयंस में। सरफेस एक्टिव एजेंट जैसे कि सोप हुआ, सिंथेटिक डिटर्जेंट हो गया, they belong to this class. जैसे कि सोप का सीएमसी मतलब क्रिटिकल मिसेली कंसंट्रेशन 10 की पावर माइनस फोर से लेकर 10 की power minus three mole per litre तक होता है, ठीक है। These colloids have both lyophilic and lyophobic part. In colloids में लायोफिलिक और लायोफोबिक पार्ट दोनों ही होते हैं। अब वो बताता है मिसेली का फॉर्मेशन कैसे होता है। तो पहले बोलता है micelle may contain as many as 100 और more molecules. Sir critical and Krafft temperature में डिफरेंस क्या होता है? बेटा दोनों टेम्परेचर थोड़ी ना है, क्रिटिकल तो कंसंट्रेशन है और टेम्परेचर टेम्परेचर है। ढंग से ढंग से क्रिटिकल मिसेली कंसंट्रेशन का मतलब है वो कंसंट्रेशन जिसके ऊपर जो है कोलाइडल, अ, मिसेली फॉर्मेशन चालू हो जाएगा। यदि कंसंट्रेशन उससे लो रहा, ये मान लो इधर लो कंसंट्रेशन है पहले और इस कंसंट्रेशन पर कोलाइडल साइज का पार्टिकल नहीं बन रहा है, हमने क्या किया, इसका कंसंट्रेशन बढ़ाना चालू कर दिया। जब इसका कंसंट्रेशन बढ़ाया तो ये पास पास आ गए, तो इनके अट्रैक्टिव फोर्सेस डोमिनेटिंग हो जाएँगे। हमने गैसियस स्टेट में भी पढ़ा है इस बात को कि जब चीजें पास पास आती हैं तो शुरुआती रूप में तो अट्रैक्टिव फोर्सेस डोमिनेटिंग होते हैं, बहुत ज्यादा पास आ जाए तो रिपल्सिव फोर्सेस डोमिनेटिंग हो जाते हैं। तो समझो बात को, तो इनमें आकर्षण अट्रैक्शन चालू हो जाएगा। एक मिनिमम कंसंट्रेशन जिसके ऊपर मिसेली फॉर्मेशन होता है उस कंसंट्रेशन को बोलते हैं क्रिटिकल मिसेली कंसंट्रेशन। यदि मान लो कल के दिन कोई बच्चा बोले सर जी मैं आपका खेल बिगाड़ देंगे और इधर ला करके पानी ढोल दिया, और यदि इसमें आकर के उसने डिस्पर्शन मीडियम मिला दिया तो हो सकता है कि जो कोलाइडल साइज के पार्टिकल बने थे वो खत्म हो जाए, मतलब वापस से आयंस टूट जाएँ अपने ओरिजिनल फॉर्म में और कोलाइड खत्म हो जाए। अच्छा, एक टेम्परेचर रिक्वायर्ड होता है ऐसा करने के लिए, उस टेम्परेचर को बोलते हैं क्रिटिकल मिसेली, और उसको बोलते हैं, सॉरी, उसको बोलते हैं क्राफ्ट टेम्परेचर। ठीक है बच्चों, अब मैकेनिज्म ऑफ मिसेली फॉर्मेशन, कैसे मिसेली का फॉर्मेशन होता है। अच्छा, ये वाली कहानी आपने जो है डाइजेस्टिव सिस्टम में पढ़ी होगी। आपने देखा है कि जैसे हम सोप का एग्जाम्पल ले लें, सोप is sodium और potassium salt of higher fatty acids. अब सोप को देखा जाए, जैसे सोडियम स्टेरेट दिया है, अब इसके अंदर आप देखो 18 कार्बन आपको दिखाई दे रहे होंगे, मतलब सोडियम स्टेरेट के अंदर, जिसमें 17 कार्बन की तो चेन है और एक फंक्शनल ग्रुप सीओ नेगेटिव है, सामने लगा है सोडियम प्लस पोटेशियम प्लस भी हो सकता है, लेकिन ये सोडियम स्टेरेट है। अब इसमें दो पार्ट हमको क्लियरली दिख रहे हैं। एक पार्ट इसका एल्काइल ग्रुप वाला पार्ट है जो कि ये पार्ट हमको दे रहा है दिखाई, और एक पार्ट जो है इसका वो सीओओ नेगेटिव वाला ग्रुप है, वो ये लाल से मैंने बना दिया है। तो मैं कह सकता हूँ ये लाल वाला पार्ट पोलर है और ये पूंछ वाला पार्ट नॉन पोलर है। तो क्या होगा कि जब कभी ये पार्ट कहीं इकट्ठा हो जाएगा, मतलब जब कभी इसका कंसंट्रेशन बढ़ेगा, समझ रहे हो बात को, जब इसका कंसंट्रेशन बढ़ेगा तो क्या इसके पूंछ वाले पार्ट से जिनमें अट्रैक्टिव फोर्स होंगे, वैन डर वाल फोर्स होंगे, क्या वो आपस में इंटेंगल्ड हो सकते हैं? क्या non polar part non polar part के साथ में जुड़ सकता है बच्चों? और यदि वो जुड़ गया तो एक सिस्टम ऐसा बन जाएगा जो कि लार्ज मॉलिक्यूल जैसा हो जाएगा। मतलब लार्ज मॉलिक्यूल क्या बोलूं मैं इसको, एक लार्ज सिस्टम बन जाएगा, बड़ा पार्टिकल बन जाएगा जो कि कोलाइडल साइज में आ जाएगा। क्लियर है बेटा इतनी बात सब लोगों को? When dissolved in water, it dissociates into RCO negative and Na plus RCO negative ions, however, consist of two part long hydrocarbon chain and hydro, this is hydrophobic part, जबकि पोलर पार्ट जो होता है वो होता है हाइड्रोफिलिक पार्ट होता है। इसके बाद क्या लिखते हैं ना, ये जो पार्ट होता है present on the surface and CO negative in the water. अच्छा, वाटर के अंदर इसकी कहानी पूरी बता रहे हैं वो, तो बोल रहे हैं वाटर के अंदर की ओर जो प्रेजेंट रहेगा वो क्या प्रेजेंट रहेगा, वाटर के अंदर की ओर जो प्रेजेंट रहेगा वो प्रेजेंट रहेगा पोलर पार्ट। जैसे कि आपने डाइजेस्टिव सिस्टम में भी पढ़ा होगा, जब फैट का डाइजेशन होता है तो मिसेली फॉर्मेशन होता है, आप लोगों ने देखा होगा वहां पे, है ना बेटा। तो जो ये वाला पार्ट है, जो हाइड्रोफिलिक पार्ट है, वो एक साथ इकट्ठा हो जाता है, सॉरी हाइड्रोफोबिक पार्ट एक साथ सेंटर की ओर, ये पूंछ आपको दिखाई दे रही है इतनी सारी, ये एक साथ सेंटर की ओर यूं आ रहा है हाइड्रोफोबिक पार्ट, और हाइड्रोफिलिक पार्ट जो है वो वाटर की तरफ है, इस तरफ वाटर होगा। क्लियर है बेटा इतनी बात, बात आप लोग को? तो इस तरीके से क्या होगा, मिसेली का फॉर्मेशन हो जाएगा, हाइड्रोफोबिक पार्ट एक साथ एकत्रित हो जाएगा, एक साथ इंटेंगल्ड हो जाएगा, और हाइड्रोफिलिक पार्ट आउटवर्ड फेस करेगा जो कि वाटर के अंदर प्रेजेंट रहेगा। ठीक है बेटा, चलो ना अब देखो, but at critical micelle concentration, the anions are pulled into bulk of the solution and aggregate to form spherical shape where uh, with their hydrocarbon chain pointing towards the center of the sphere and CO negative part remaining outward on the surface of the sphere. जब कंसंट्रेशन कम होगा तो नेचुरल सी बात है, दो पूंछ एक दूसरे से दूर रहेंगी तो आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट नहीं करेगा। जब कंसंट्रेशन बढ़ेगा तो बहुत सारी पूंछ एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगी और वो एक तरफ फेस कर जाएगी और हाइड्रोफिलिक पार्ट दूसरी तरफ आउटवर्ड फेस कर जाएगा। ठीक है बेटा। Now aggregate thus formed is known as ionic micelle. इसमें लगभग 100 के करीब आयंस हो सकते हैं और सिर्फ यही नहीं, बहुत सारे और भी एग्जाम्पल्स उन्होंने दिए हैं। Similarly in case of detergent, sodium lauryl sulphate, the polar group is sulphate along with the long hydrocarbon chain which is hydrophobic group or non-polar group. Hence the mechanism of micelle formation is also same in the soap as well as detergent. Now चलो डिटर्जेंट में अपन देखते हैं मिसेली फॉर्मेशन किस तरीके से होता है। तो आपको तो पता है क्लीनिजिंग एक्शन क्या होता है सोप का। यदि मान लो कोई तेल लग गया किसी कपड़े पे, मैंने आपको पहले भी ये बात सिखाई थी, ये मान लो तेल है, तो इस तेल वाले पार्ट में आकर के कौन डूब जाएगा, पूरी दुनिया जानती होगी। इस तेल वाले पार्ट में आकर के ये सब पूंछें डूब जाएँगी और ये सब पूंछ क्या है, हाइड्रोकार्बन वाला पार्ट है, बोलो बच्चों। और जो इसका पोलर पार्ट होगा वो कहाँ हो जाएगा, क्या इसका पोलर पार्ट बाहर की ओर हो जाएगा? तो पोलर पार्ट इसका बाहर की ओर रह जाता है। याद आया? अब कपड़े पे लगा है दाग, लागा चुनरी में दाग मिटाऊं कैसे, तो साबुन लगा लो। साबुन लगाया, साबुन का टेल वाला पार्ट अंदर है और हेड वाला पार्ट ऊपर है। हेड वाले पार्ट को पानी अपनी ओर पकड़ के खींचेगा, यदि आपको याद आ रहा हो तो। हेड वाले पार्ट को पानी पकड़ के, इधर रहा बेटा पानी कहीं पर, पानी पोलर पार्ट को अपनी ओर H plus वाले साइड से खींचेगा। जब खींचेगा तो इस हरे वाले पार्ट को उसकी पूंछ के समेत उखाड़ के ले जाएगा ऐसे, ठीक है। बहुत सारे वाटर के मॉलिक्यूल आएँगे, इसको उखाड़ के ले जाएँगे, तो क्या थोड़ा सा दाग वाटर के साथ बह गया, इसी तरीके से धीरे धीरे पूरा दाग मिट जाएगा। तो लागा चुनरी में दाग मिटाऊं कैसे, इसका उत्तर आपको बात समझ में आ गई। पहली बात आपको ये समझ में आ गया कि दाग कैसे मिटाना है, उसके लिए डिटर्जेंट लगाना है, साबुन लगाना है। दाग मिटता कैसे एग्जैक्टली वो भी समझ में आ गया होगा, मैकेनिज्म ऑफ दाग मिटाओ, ठीक है। चलो अब बेटा आता है फॉर्मेशन और प्रिपरेशन ऑफ कोलाइड्स। अब आ रहा है प्रिपरेशन ऑफ कोलाइड्स, ठीक है बेटा। तो इसमें हम कई मेथड्स का प्रयोग करते हैं प्रिपरेशन ऑफ कोलाइड्स में। हम जो है एक डिस्पर्शन मेथड का प्रयोग करते हैं, कंडेंसेशन मेथड का प्रयोग करते हैं, हालाँकि एनसीईआरटी ने इस तरीके से दिया नहीं है। ये सिंपल है। डिस्पर्शन का मतलब क्या होता है? डिस्पर्शन का मतलब सिंपल होता है कि बड़े पार्टिकल्स को छोटे पार्टिकल्स में तोड़ दिया, मतलब जिनका साइज पहले से बड़ा था उनको छोटे में तोड़ दिया। और एक होता है कंडेंसेशन मेथड, जिनका साइज छोटा था उनको कंबाइन करके कोलाइडल साइज में ले आए। कुल मिला के हमको वन नैनोमीटर से लेकर के हजार नैनोमीटर के साइज में पार्टिकल को लेके आना है। बड़े पार्टिकल को तोड़ना है डिस्पर्शन मेथड द्वारा और छोटे पार्टिकल्स को जोड़ना है कंडेंसेशन मेथड द्वारा। ये था मोटा मोटा बात। अब सुनो, अब आता है सबसे पहले अपन बात करते हैं किसकी, चलो जो इन्होंने एनसीईआरटी ने बोला है उसी को डिस्कस करते रहते हैं ना, केमिकल मेथड। तो केमिकल मेथड में क्या होता है, केमिस्ट्री की मदद से, केमिकल रिएक्शंस की मदद से कोलाइडल पार्टिकल्स बनाए जाते हैं। तो इसमें चार रिएक्शन में चार अलग-अलग प्रोसेस बताए। पहला बोला double decomposition method. Double decomposition में क्या किया, A S two O three की रिएक्शन एस टू एस से करा दी। यहाँ ऑक्सीडेशन स्टेट में कोई चेंज नहीं आएगा, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन आपस में मिलकर के खेल लेंगे, मजबूत बॉन्ड बनाते हैं रिलेटिवली, तो वो क्या करेगा, इधर एस टू ओ बन जाएगा। और आर्सेनिक जो है वो सल्फर के साथ रिएक्ट, आर्सेनिक जो है A S two S three बना लेगा, ठीक है, A S two S three sol बन जाएगा जो कि कोलाइडल, कोलाइडल साइज में आ जाएगा। मतलब खूब सारे A S two S three आपस में मिलकर के कोलाइडल साइज में आ जाएँगे। एक A S two S three तो कोलाइडल साइज में नहीं आ सकता, वो तो बहुत छोटा होगा। तो बहुत सारे A S two S three आपस में मिलकर के कोलाइडल साइज में आ जाएँगे। क्या बात क्लियर है बेटा? इसको डबल डिकम्पोजिशन क्यों बोला वो भी बात आपको क्लियर होगी। अब आता है बेटा ऑक्सीडेशन मेथड। मतलब ऑक्सीडेशन मेथड में हम क्या करते हैं, ऑक्सीडेशन मेथड में एस टू एस की रिएक्शन एस ओ टू के साथ हुई। जब एस ओ टू के साथ हुई तो क्या हुआ बेटा, इधर जो सल्फर माइनस टू में था वो क्या हुआ, ऑक्सीडाइज होकर के जीरो में आ गया। ऑक्सीडाइज होकर के जीरो में आ गया, हमने बोल दिया ऑक्सीडेशन मेथड। क्लियर है बेटा? अब इसमें सल्फर जो है, सल्फर कोलाइडल साइज में आ जाता है। सल्फर किसमें आ जाता है, कोलाइडल साइज में। और कई हजार मॉलिक्यूल सल्फर के आपस में मिलकर के कोलाइडल साइज का पार्टिकल बनाते हैं। कोई एक मॉलिक्यूल या एक एसिड मॉलिक्यूल कोलाइडल साइज का पार्टिकल नहीं बना सकता है। चलो टाइम पास नहीं करना है। फिर A U C L three की रिएक्शन फॉर्मेल्डिहाइड से करी। आप तो जानते हो इस बात को कि फॉर्मेल्डिहाइड जो होता है वो, A U C L three जो होता है वो अच्छा खासा इलेक्ट्रॉन लेने वाला चीज है, क्योंकि ए you plus three बहुत ज्यादा स्टेबल नहीं है। सच आपको पता है नोबल एलिमेंट होता है, मेटल होता है, तो उसको रिएक्ट करने की टेंडेंसी बहुत कम होती है रिलेटिवली, है ना। अब क्या हुआ बेटा, A U C L three जल के साथ खेल लेगा और जल के साथ खेल करके A U C L three H C L बना देगा और जल का ऑक्सीजन फ्री हो जाएगा। जल का ऑक्सीजन जो फ्री होगा वो फॉर्मेल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन करा देगा और एयू जो है अपना कमंडल लेके हिमालय की ओर बढ़ जाएगा। आपको तो पता है नोबल एलिमेंट है, लास्ट टाइम एक्वारीजिया आया था तब रिएक्शन कर लिए थे, लेकिन अब जल है, जल के साथ में हम क्या करेंगे, रिएक्शन करके ऑक्सीजन को रिलीव कर देंगे, ऑक्सीजन फॉर्मेल्डिहाइड से फॉर्मिक एसिड बना देगा। क्या सबको बात चमक गई है बच्चों? ठीक है, आगे FeCl3 plus three S two, बेटा आगे प्रेसिपिटेट बन रहा है, तो चूँकि प्रेसिपिटेट बन रहा है तो ऑब्वियसली रिएक्शन की ड्राइव फॉरवर्ड डायरेक्शन में चली जाएगी, FeOH whole thrice बन जाएगा और ऐसे FeOH whole thrice के कई मॉलिक्यूल्स आपस में मिलकर के कोलाइडल पार्टिकल बना देंगे। या FeOH whole thrice के चारों तरफ Fe plus plus ion, plus three ions का एड्सॉर्प्शन हो जाता है और उसकी मदद से भी कोलाइडल पार्टिकल्स बन जाते हैं। खैर ये मेथड आगे चल के डिस्कस होगा कि क्या एड्सॉर्ब होता है और उससे क्या होता है। अभी फिलहाल अपन को ये पढ़ना है कि कोलाइडल पार्टिकल केमिकल मेथड की मदद से कैसे बनाया जाता है। चार प्रोसेस हैं, डबल डिकम्पोजिशन, ऑक्सीडेशन, रिडक्शन और हाइड्रोलिसिस। डबल डिकम्पोजिशन का एग्जाम्पल आपने देख लिया, ऑक्सीडेशन का एग्जाम्पल आपने देख लिया, और फिर आपने एग्जाम्पल देखा रिडक्शन का, और फिर आपने एग्जाम्पल देखा है किसका, हाइड्रोलिसिस का। क्या बात क्लियर है बेटा? क्या सब लोग को बात क्लियर है यहाँ तक? किसी को कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं? ठीक है, तो यहाँ तक जो है हम आगे बढ़ते हैं। अब electric disintegration of Bredig arc method. अब electrical disintegration Bredig arc method क्या होता है? बहुत ही सरल है बच्चों। हम क्या करते हैं इसमें, colloidal sol of metal such as gold, silver, platinum etcetera are prepared by this method. Gold, platinum, silver इनके कोलाइडल सॉल हम इस मेथड के द्वारा प्रिपेयर करते हैं। कुछ नहीं है, मेटल को ले लो और मेटल को लेकर के इसके अंदर रख दिया। ये सिस्टम एक बनाया हुआ है, ब्रेडिग आर्क मेथड इसको बोलते हैं। इसके अंदर क्या हुआ, मेटल को लेकर के रख दिया। अब मेटल में क्या होता है, ये आर्क जो इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्टेड है, जो बहुत हाई एनर्जी को जनरेट करेगी, लाल कलर से दिखाया हुआ है, उसको ले जाकर के मेटल के अंदर घुसा दी। जब मेटल में घुसा देंगे उसको या उसको इतना हाई एनर्जी देंगे तो एटम छितरा छितरा होके बाहर की ओर भागेगा। अरे किसी को भी यदि इतनी सारी एनर्जी दोगे तो क्या भूचाल नहीं आ जाएगा? तो एटम्स या एटम्स के कुछ समूह ऐसे छितरा छितरा होकर के बाहर की ओर निकलेंगे। तो जब वो बाहर की ओर निकलते हैं, इधर हमने आइस बाथ में उनको रखा हुआ है, वो तो बहुत जोरदार एनर्जी से बाहर भागने वाले थे, लेकिन बाहर थी ठंड, तो क्या होगा, टेम्परेचर गिर जाएगा, टेम्परेचर गिरेगा, काइनेटिक एनर्जी कम हो जाएगी और मॉलिक्यूल्स आपस में मिलकर के फिर कोलाइडल साइज में आ जाएँगे। यदि बात न रखते आइस का तो उनकी एनर्जी इतनी हाई रहती है कोलाइडल पार्टिकल्स का आपस में, मतलब जो भी गोल्ड एटम्स या एटम्स के समूह बने थे, उनका आपस में कंबाइन होके कोलाइडल साइज में आना मुश्किल पड़ जाता। तो हमने बाहर क्या किया, आइस बात कर दिया, ठंडा ठंडा कूल कूल। तो उसकी मदद से क्या होगा, एनर्जी गिर जाएगी, एनर्जी गिरेगी, कई गोल्ड के समूह एटम के, कई गोल्ड एटम के ग्रुप्स आपस में मिलकर के कोलाइडल साइज का पार्टिकल बना देंगे। आई होप सो मैं आपको क्लियर कर पा रहा हूं जो जो आप चीजें पढ़ रहे हो। आगे बढ़ते हैं बेटा, अब अपन आते हैं आगे की बात पे, इसको बोलते हैं peptization. What is peptization? Peptization may be defined as process of converting a precipitate into colloidal sol. हम क्या कर रहे हैं, एक प्रोसेस है जिससे कि हम प्रेसिपिटेट कर रहे हैं, process of converting a precipitate, एक प्रेसिपिटेट हमारे पास में है और हम उसको कोलाइडल सॉल्ट में कन्वर्ट कर रहे हैं। मतलब ये क्या हुआ, ये एक टाइप से डिस्पर्शन हुआ। डिस्पर्शन, इससे ऊपर वाला मेथड भी डिस्पर्शन था, बड़े साइज के पार्टिकल को छोटे साइज में कन्वर्ट किया था, ये भी एक तरीके से डिस्पर्शन है। क्या था हमारे पास, प्रेसिपिटेट पहले से था, हमने डिस्पर्शन मीडियम के अंदर प्रेसिपिटेट को डाला और उसको शेक कर दिया, धमाधम झमाझम झमाझम शेक कर दिया, ठीक। तो क्या आपको लग रहा है कि कोई फ्रेशली प्रिपेयर्ड प्रेसिपिटेट को यदि आप शेक करोगे तो प्रेसिपिटेट छोटे छोटे पार्ट में टूटना चालू कर देगा? बिल्कुल टूटना चालू कर देगा, है ना। अब वो जब अपन खूब सारा शेकिंग करेंगे तो वो छोटे छोटे पार्ट में टूटना चालू कर देगा, लेकिन वो आपस में कंबाइन होके वापस से प्रेसिपिटेट बना सकते हैं। तो अपन एक ऐसा एजेंट डाल देते हैं जो एजेंट इनको वापस से कंबाइन ना होने दे, उसको बोलते हैं पेप्टाइजिंग एजेंट। इस मेथड में जैसे मान लो तुमने freshly prepared ferrous hydroxide, ferric hydroxide आपके पास है बेटा। अब आपके पास था फेरिक हाइड्रोक्साइड का precipitate, F E O H whole thrice का प्रेसिपिटेट आपके पास था, आपने इसको डिस्पर्शन मीडियम में डाल के खूब झमाझम शेक किया तो क्या होगा, बहुत सारे फेरिक हाइड्रोक्साइड के छोटे छोटे टुकड़े टूट जाएंगे वो प्रेसिपिटेट के, और वो कोलाइडल साइज में आ सकते हैं। अब वो आपस में टुकड़े कंबाइन ना हो उसके लिए हम थोड़ा सा इलेक्ट्रोलाइट मिला देंगे, मान लो F E C L three मिला दिया। F E C L three क्या करता है, कॉमन आयन जो होगा वो इसके ऊपर आके एड्सॉर्ब हो जाएगा, और इसके ऊपर आकर के यदि F E plus three adsorb हो गया बच्चों, तो ऐसे सभी पार्टिकल्स के ऊपर F E प्लस थ्री क्या होगा, एड्सॉर्ब हो जाएगा। और क्या प्लस प्लस चार्ज एक दूसरे को रिपेल करेंगे? बिल्कुल रिपेल करेंगे। और यदि वो एक दूसरे को रिपेल करेंगे तो जो भी कोलाइडल सोल्यूशन है क्या वो स्टेबल हो जाएगा? हंड्रेड परसेंट स्टेबल हो जाएगा। तो colloidal solution will get stabilized. क्या बात क्लियर है बच्चों सब लोग को? क्लियर है बेटा? ऐसे हम और भी कई एग्जाम्पल ले सकते हैं, आगे चल के आएंगे कुछ एग्जाम्पल्स, जबकि हम पेप्टाइजिंग एजेंट मिला करके जो है वो सॉल्यूशन को स्टेबलाइज करेंगे। आई सपोज दैट यहाँ तक सब बच्चे कंफर्टेबल हैं, किसी को कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। आगे चल के बेटा ये खूब सारे एग्जाम्पल आने वाले हैं, अभी भी दे सकता हूँ, क्यों समय खराब करें जब आगे चल के आने ही वाले, ठीक है। चलो आगे बढ़े।
एक एग्जाम्पल मैंने आपको देख करके बता दिया कि पेप्टाइजेशन क्या होता है सबको, ठीक है बेटा। अब आते हैं अपन एक मेथड पे जिसको बोलते हैं purification of colloidal solution. Purification of colloidal solution. वैसे बेटा कोलाइडल सोल्यूशन बनाने के कई तरीके हैं, एनसीईआरटी में कुछ दिए हैं, वही तरीके मैंने आपसे डिस्कस किए हैं। आप जानते हो पेपर कहाँ से आ रहा है, ठीक है बेटा। अब ये कॉमन सेंस की बात है, देखो ऐसा भी एक मेथड होता है जिसमें बोलते हैं कि आप जो है ऐसे, मान लो आपके पास कोई कोलाइडल साइज के पार्टिकल से छोटे पार्टिकल हैं किसी एक मीडियम में, आप उसका मीडियम बदल दो। आपने उसका मीडियम कोई ऐसा होस्टाइल मीडियम ले लो, होस्टाइल मीडियम ले लोगे मतलब ऐसा मीडियम जिसके अंदर कोलाइडल पार्टिकल ज्यादा सॉल्युबल ना हो, मतलब कोलाइडल साइज के जो, या जो, जो भी आपने पार्टिकल्स लिए हैं वो अभी कोलाइडल साइज में नहीं है, सॉरी अभी वो छोटे साइज में है, आपको कोलाइडल साइज में लेके आना है। तो आप किसी ऐसे मीडियम में इस इलेक्ट्रोलाइट को डाल दो जो मीडियम उसके लिए सूटेबल ना हो, मतलब वो उसमें घुलता मिलता ना हो। तो क्या होगा बेटा, जो पार्टिकल्स थे छोटे छोटे वो आपस में कंबाइन होकर बड़े पार्टिकल बना देंगे, कोलाइडल साइज में आ जाएँगे। अरे बोलो आया कि नहीं आया? ऐसा होता है कि नहीं होता है? यदि आप जो है जो सब छितरा छितरा हो, अलग अलग हो, जैसे मान लो आप इधर रह रहे हो अपने शहर में और आप सब लोग अपने स्वच्छंद विचरण करते हो, किसी को कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, कोई समूह आपने बनाया नहीं है, लेकिन आप सबको उठा करके मैं सीरिया में छोड़ा हूं, तो क्या वहां पे आप जो भी दस पचास बच्चे क्लास के हो एक साथ रहने लग जाओगे, एक साथ घूमने जाओगे, एक साथ खूब बात करोगे, आपके बीच क्या प्यार स्नेह मोहब्बत बढ़ जाएगा कि नहीं बढ़ जाएगा? बिल्कुल बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि समाज आपके लिए होस्टाइल है, तो आप सब लोग आपस में इकट्ठे होना चालू कर दोगे। यही तरीका, एक ये भी तरीका है कोलाइडल साइज के पार्टिकल बनाने का कि मीडियम चेंज कर दो। क्या मेरी बात क्लियर है सब बच्चों को? ओके चलो अब हम बढ़ते हैं और पढ़ते हैं purification of colloidal, purification of colloidal solution. Colloidal solution का प्यूरिफिकेशन कैसे किया जाता है? तो देखो colloidal solution when prepared generally contain excessive amount of electrolyte. जब हम कोलाइडल सोल्यूशन को तैयार करते हैं तो उसमें बहुत सारा इलेक्ट्रोलाइट होता है। क्यों होता है? क्योंकि इलेक्ट्रोलाइट मिला के ही तो अपन बनाते हैं। अभी पेप्टाइजिंग एजेंट मिलाया था कि नहीं मिलाया था? तो FeCl3 बाहर से मिलाया था, तो वो FeCl3 बहुत सारा वहां पे मौजूद रहेगा। और वो क्या है? वो तो टू इलेक्ट्रोलाइट है। तो क्या हम उसको अलग कर दें तो कोलाइडल साइज, कोलाइडल सॉल्यूशन का प्यूरिफिकेशन हो जाएगा? बोलो बेटा, यदि हम उन इलेक्ट्रोलाइट्स को अलग-अलग कर दें, उन इलेक्ट्रोलाइट्स को यदि इस सोल्यूशन से बाहर निकाल दें, तो क्या ये थोड़ा सा ज्यादा प्योर कोलाइडल सोल्यूशन हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा। इसके लिए हमने क्या किया, इसके लिए हमने क्या किया, एक व्यवस्था बनाई। The process used for reducing the amount of impurity to a requisite minimum is known as purification of colloidal solution. ये देखो भाई, ये हमने एक बोतल ले ली, इस बोतल के अंदर हमने क्या किया, इस बोतल के अंदर हमने कोलाइडल सोल्यूशन भरा है जिसके अंदर बहुत सारे क्रिस्टलॉइड, क्रिस्टलॉइड्स का मतलब क्या हो गया, वो आयंस हैं, बहुत सारे आयंस हैं। अब क्या हुआ, हमने बाहर क्या रखा हुआ है, बाहर जो है पानी रखा हुआ है, अंदर, अंदर क्या है, बाहर क्या है? बाहर पानी है और पानी के साथ थोड़ा बहुत क्रिस्टलॉइड भी हो सकता है। ये कोलाइडल सोल्यूशन है, ये अंदर जो है, और इसके अंदर बहुत सारा आयन मिला हुआ है। क्या आपको लग रहा है इस मेम्ब्रेन के द्वारा आयन बाहर जा सकता है? डायलिसिस मेम्ब्रेन के द्वारा कोई पार्चमेंट मेम्ब्रेन ले लें तो क्या आयंस बाहर जा सकते हैं जबकि कोलाइडल पार्टिकल बाहर नहीं जाएगा? याद करो बच्चों, आयन मेम्ब्रेन से कोलाइडल पार्ट जो सॉरी एनिमल मेम्ब्रेन्स होती है उनसे कोलाइडल पार्टिकल बाहर नहीं निकल पाते हैं, जबकि आयंस बाहर निकल जाते हैं। कल हमारी बात हुई थी, याद करो बाउमन्स कैप्सूल के बारे में मैंने बताया था ना, तो कोलाइडल साइज के पार्टिकल पीछे रुक जाएंगे और बाहर क्या आ जाएगा बेटा, बाहर आयंस आ जाएंगे, तो थोड़ा सा प्यूरिफिकेशन हो जाएगा। अच्छा, ये प्रोसेस तो स्लो है थोड़ा सा, ये प्रोसेस हमें लगता है देखने से भी कि स्लो है। यदि हम थोड़ा सा इसको फास्ट करना चाहें तो क्या हम यहाँ पर एनोड और कैथोड लगा दें तो थोड़ा फास्ट हो जाएगा बेटा। तो हमने क्या किया, पानी के अंदर एक तरफ एनोड लगा दिया, एक तरफ कैथोड लगा दिया और इसको इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट कर दिया। आप जानते हो कि जो कैथोड है वो नेगेटिव आयंस को अपनी ओर खींचेगा और जो एनोड है, सॉरी, कैथोड पॉजिटिव आयंस को अपनी ओर खींचेगा और एनोड जो है वो नेगेटिव आयंस को अपनी ओर खींचेगा। क्या सबको बात चमक रही है? और इस बहाने एक बात और हो जाएगी कि जब कैथोड पे पॉजिटिव आयन जाएगा तो उसका चार्ज लूज हो जाएगा और एनोड पे नेगेटिव आयन जाएगा तो उसका चार्ज लूज हो जाएगा। चार्ज लूज हो गया तो बाहर कंसंट्रेशन आयंस का कम रहेगा, तो दो कारण से जो है आयंस का माइग्रेशन फास्ट हो जाएगा। क्या बात सबको क्लियर है बेटा? तो इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोल देंगे इलेक्ट्रोडायलिसिस। पिछले वाला क्या था, नॉर्मल डायलिसिस था, उसको तेज करना था तो हमने इलेक्ट्रिसिटी की मदद से कर दिया तेज, उसको बोल दिया इलेक्ट्रोडायलिसिस। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। अब अल्ट्रा फिल्ट्रेशन करके एक मेथड होता है जिससे हम प्यूरिफिकेशन कर सकते हैं। अल्ट्रा फिल्ट्रेशन में क्या होता है बेटा, अपन पहले नॉर्मल फिल्टर पेपर लेते हैं। अल्ट्रा फिल्ट्रेशन में पहले हम नॉर्मल फिल्टर पेपर लेते हैं, लेकिन नॉर्मल फिल्टर पेपर के जो पोर्स होते हैं उनसे तो कोलाइडल साइज का पार्टिकल क्या होगा बेटा, बाहर भाग जाएगा, उनसे तो कोलाइडल साइज का जो पार्टिकल होगा वो बाहर चला जाएगा। तो हम क्या करते हैं, ये जो ऑर्डिनरी फिल्टर पेपर होता है इसको क्या करते हैं हम, इसको हम कोलाइडन सोल्यूशन में डाल देते हैं। कोलाइडन सोल्यूशन में डाल देते हैं। This usual collodion is 4%, जो कि होता है 4% सोल्यूशन ऑफ नाइट्रोसेल्यूलोज।
ओके बच्चों, तो कोलाइडल पार्टिकल, जो कोलाइडन सोल्यूशन होता है वो क्या होता है? जो कोलाइडन सोल्यूशन होता है it is 4% solution of nitrocellulose in a mixture of alcohol and ether. चलो जल्दी से इसको याद कर लो भाई, जल्दी से इसको याद करो, कोलाइडन क्या होता है। याद नहीं करोगे तो कोई मजा नहीं आएगा, मैं आपको पहले ही बोल रहा हूँ। तो कोलाइडन ये रहा, it is 4% solution of nitrocellulose, it is 4% solution of nitrocellulose in a mixture of alcohol and ether. क्या बात सबको समझ में आ गई? फिर क्या होता है, एक अल्ट्रा फिल्टर पेपर तैयार करने के लिए ultra filter paper may be prepared by soaking the filter paper of colloidal solution hardened, hardened by formaldehyde and then finally drying it. इसके बाद फॉर्मेल्डिहाइड में डाल के अपन ड्राई कर देते हैं और फाइनली हमारे पास में अल्ट्रा फिल्टर पेपर तैयार हो जाता है। तो अल्ट्रा फिल्टर पेपर के लिए क्या-क्या रिक्विजिट्स थी? पहली रिक्विजिट ये थी बेटा कि हम ऑर्डिनरी फिल्टर पेपर लेके आए, उसमें हमने कोलाइडन मिलाया। कोलाइडन सोल्यूशन क्या होता है? It is 4% solution of nitrocellulose which is mixed in alcohol and ether. इसके बाद हार्ड करने के लिए हमने फॉर्मेल्डिहाइड को ऐड किया। इतना मोटा मोटा यदि याद रह गया तो आपका एग्जाम निकल जाएगा, एकदम खोद खोद के सवाल आते भी नहीं। ठीक है बच्चों, और इसकी मदद से हम कोलाइडल पार्टिकल्स को सेपरेट कर सकते हैं, किससे? इलेक्ट्रोलाइट से या फिर आयन से, क्योंकि आयंस इस अल्ट्रा फिल्टर पेपर को क्रॉस कर जाते हैं लेकिन कोलाइडल पार्टिकल इनको क्रॉस नहीं करते हैं। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। प्रिपरेशन ऑफ कोलाइडल सॉल्यूशन कैसे प्रिपेयर करते हैं? Sorry, not preparation, this properties of colloidal solution, sorry. तो सबसे पहले आता है बेटा फिजिकल प्रॉपर्टीज। फिजिकल प्रॉपर्टी में ही एक प्रॉपर्टी यहाँ पे डिस्कस की गई है बस, और वो है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। वैसे फिजिकल प्रॉपर्टीज में कई होती है। पहली बात, कोलाइडल सॉल्यूशन जो होते हैं उनका नेचर हेट्रोजीनस होता है। तो एक बात क्या पता होनी चाहिए फिजिकल प्रॉपर्टी में, कोलाइडल सॉल्यूशन का नेचर कैसा होता है? हेट्रोजीनस होता है। ठीक है, हेट्रोजीनस होता है। क्लियर है बेटा? हेट्रोजीनस होते हैं वो, क्लियर है? तो पहली बात हो गया, उनमें कैसा नेचर होता है? हेट्रोजीनस। स्पेलिंग गलत हो गई यार, ठीक है, इनका नेचर कैसा होता है? हेट्रोजीनस होता है, ठीक है, होमोजीनस नहीं होता है। अब आप पूछोगे सर कल हमने कोलाइडल साइज का कोलाइडल पार्टिकल जो है वो हमने कोलाइडल सॉल्यूशन हमने मिल्क पढ़ा था, मिल्क तो हमको होमोजीनस ही देता दिखाई, कहाँ हेट्रोजीनस होता है? तो बेटा that is a homogeneous looking heterogeneous solution. यदि आप अल्ट्रा माइक्रोस्कोप के नीचे देखोगे तो आपको दिख जाएगा ऑयल के ड्रॉपलेट पानी के अंदर लटके हुए हैं। क्या बात सबको क्लियर है बेटा? So sometime it is homogeneous looking heterogeneous mixture. Okay, चलो आगे बढ़े। अब बेटा एक बात है वो हेट्रोजीनस होता है, दूसरी बात विजिबिलिटी की बात करें वो भी फिजिकल प्रॉपर्टी में आता है। विजिबिलिटी में से एक नैनोमीटर से लेकर के कितने नैनोमीटर तक कोलाइडल साइज के पार्टिकल होते हैं? हजार नैनोमीटर तक, याद आ गया। उसके बाद फिल्टरेबिलिटी सबको याद होगी, अल्ट्रा फिल्टर पेपर के द्वारा ये आ, सेपरेट, मतलब इनको यदि रोकना है कोलाइडल पार्टिकल को तो हमको किसको यूज करना पड़ता है? हमको एनिमल मेम्ब्रेन को यूज करना पड़ता है। ऑर्डिनरी फिल्टर पेपर से ये बाहर निकल जाते हैं। उसके बाद में सरफेस टेंशन, तो कोलाइडल पार्टिकल्स का सरफेस टेंशन और विस्कोसिटी के बारे में मैंने आपको कल ही बताया था। लायोफिलिक में सरफेस टेंशन कम हो जाता है और लायोफोबिक में surface tension as it is रहता है, ठीक है ना। फिलिक में सरफेस टेंशन क्या होता है? कम हो जाता है। ये बात हमको याद रखनी थी, ठीक। फिर आता है बेटा colligative property. Colligative properties colloidal size के पार्टिकल जहां होते हैं वहां कम होती है। कारण आप समझो बेटा, एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट आपने कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में पढ़ा, तो वहां हमने क्या पढ़ा था? हमने ये पढ़ा था कि NaCl डाला तो उसके मॉलिक्यूल जो है वो इधर आकर के इकट्ठे हो जाएंगे, ये तो नॉन वॉलेटाइल है तो ये तो वेपर नहीं बनाएंगे, तो जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है उसके बराबर वेपर प्रेशर को आने के लिए और ज्यादा टेम्परेचर की ज्यादा जरूरत पड़ेगी और ज्यादा kinetic energy of the molecule जो लीव कर रहे हैं उनकी होनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर कई मॉलिक्यूल्स तो लीव ही नहीं कर रहे। क्लियर है बेटा? तो हमें और तापमान बढ़ाना पड़ता था। याद करो क्या ऐसा ही था कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में? सॉल्यूट के नंबर ऑफ पार्टिकल्स पे कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी डिपेंड करती थी। बोलो याद है सब लोगों को? मैंने सोल्यूशन में आपको पढ़ाया था। अब मान लो आप सॉल्यूट के नंबर ऑफ पार्टिकल्स पे कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी डिपेंड करती थी, अब मान लो ये सोल्यूशन कोलाइडल सोल्यूशन में चेंज हो जाए, तो क्या तुम्हें लग रहा है कि ये तीनों मिलकर के एक ही बन जाएंगे? जल्दी बोलो बेटा, क्या तुम्हें लग रहा है ये तीनों मिलकर के एक ही बन जाएंगे? और वो तो नंबर पे डिपेंड करती थी, साइज पे डिपेंड नहीं करती थी, तो नंबर तीन का एक हो गया, तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी बढ़ी के घटी? तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी बढ़ी के घटी? ऑब्वियस सी बात है, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी कम हो गई। तो कोलाइडल पार्टिकल्स जो होते हैं या कोलाइडल सॉल्यूशन जो होते हैं उनकी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज कम होती है। तो colligative properties, number of particle in colloidal solution is comparatively smaller as compared to true solution, hence their value of colligative properties are less. Clear है बेटा? अब आता है एक ऑप्टिकल प्रॉपर्टी, एक आती है, ये फिजिकल प्रॉपर्टीज थी, एक ऑप्टिकल प्रॉपर्टी आती है जिसको हम बोलते हैं टिल्डन इफेक्ट, जिसको हम बोलते हैं टिल्डन इफेक्ट। सुना है कभी टिल्डन इफेक्ट तुम लोगों ने? क्या होता है टिल्डन इफेक्ट में? क्या होता है कि जैसे मान लो किसी होमोजेनस सोल्यूशन आपके पास है जिसको आपने डार्क में रखा है और एक दिशा से आपने लाइट मारी, यदि लाइट की दिशा में ही आपने देखना चालू किया तो आपको ब्राइटनेस दिखाई देगी, लेकिन यदि परपेंडिकुलर टू देयर देखा तो आपको किसी प्रकार का कोई कलर दिखाई नहीं देता है, मतलब आपको डार्कनेस दिखाई देगी, परफेक्टली डार्क दिखाई देगा।
लेकिन इसके विपरीत कोलाइडल साइज का यदि आपने पार्टिकल सोल्यूशन लिया हुआ है तो लाइट आपको दिखाई देती है, तो लाइट आपको 90 डिग्री से भी आपको लाइट दिखेगी। मैं फिनोमिना आपको समझाने की कोशिश करता हूँ क्या होता है। वैसे एनसीईआरटी से बाहर ज्यादा कुछ आता नहीं तो बहुत ज्यादा प्रिपेयर नहीं करना चाहिए। जब मैं कोई ऐसी चीज आपको पढ़ाऊंगा जहां पर कि आपको मतलब डिटेल पढ़ने की जरूरत हो, कोई ऐसा एग्जाम हो, तब फिर उसके लिए बहुत डिटेल इसका पढ़ाया जा सकता है, हर एक चीज का पढ़ाया जा सकता है। लेकिन फिलहाल हम किस पे फोकस कर रहे हैं, एनसीईआरटी पे, क्योंकि एग्जाम में क्या आना है, एनसीईआरटी आनी है, ठीक है ना। कंसेप्ट सबका क्लियर होना चाहिए, हमें वो पढ़ना है जो एग्जाम में आता है। लो भाई, ये हो गए मान लो कोलाइडल साइज के पार्टिकल्स, ठीक है, जो कि पूरे इसमें मौजूद है। अब क्या होता है बेटा, जब लाइट आती है तो लाइट आकर के इन पार्टिकल से टकराएगी और टकरा करके वो रिफ्लेक्ट होगी। जब वो रिफ्लेक्ट होगी तो वो चारों दिशाओं में रिफ्लेक्ट हो जाती है लाइट, है ना। जैसे मिरर आप देखो, मिरर पे आके जब लाइट पड़ती है यूं, तो वो यूं सीधी रिफ्लेक्ट हो जाती है, बराबरी के एंगल पे, जितने एंगल पे पड़ती है उतने एंगल पे रिफ्लेक्ट हो जाती है। लेकिन कोलाइडल पार्टिकल्स में ऐसा नहीं होता है। यहाँ पे लाइट क्या होती है, हर दिशा में रिफ्लेक्ट होना चालू हो जाती है इन पार्टिकल से टकराने के बाद। क्या इतनी बात क्लियर है? हर दिशा में डिफ्लेक्ट होना चालू हो जाती है लाइट इन पार्टिकल से टकराने के बाद, ठीक है ना। अब सुनना मेरी बात को ध्यान से। जब ये लाइट हर दिशा में जाएगी तो वो आपके आंखों पे भी आके पड़ेगी, और जब आपके आंखों पे आकर के पड़ेगी तो आपको वो कलर के रूप में दिखाई देगा। जैसे कि आप ऐसा करो, आप घर पे यदि आपके पास में वो एक आती है लेजर बीम आती है, देखी होगी आपने। आप क्या करो, लेजर बीम लो, एक सोल्यूशन बनाया, इसके अंदर नमक घोल दो, इसके अंदर नमक घोल दो, एक सोल्यूशन बनाओ, इसके अंदर दूध के पार्टिकल्स डाल दो बेटा, मतलब दूध डाल दो इसके अंदर, खूब सारा दूध डाल दिया आपने, करेक्ट है बेटा। और एक और ले लो जिसके अंदर रेत डाल दो, तो आपको टिल्डन इफेक्ट देखने को इस वाले में मिलेगा, बाकी दो में नहीं मिलेगा। मैं आपको बताता हूं क्यों, क्योंकि इसके पार्टिकल्स का साइज इतना ज्यादा छोटा है, ये ट्रू सोल्यूशन है, इसके पार्टिकल्स का साइज इतना छोटा है कि ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल स्कैटरिंग होगी, ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल स्कैटरिंग होगी। क्या बात क्लियर है बेटा? ऐसा नहीं बोल रहे कि स्कैटरिंग बिल्कुल ही नहीं होगी, ऐसे बोलते हैं नेग्लिजिबल अमाउंट में स्कैटरिंग होगी। साइज ऑफ द पार्टिकल बहुत ज्यादा छोटा है, आप ऑप्टिक्स में पढ़ चुके हो, वही लाइट रिफ्लेक्ट बैक होती है जिसके वेवलेंथ का ऑर्डर साइज के पार्टिकल के ऑर्डर का होता है। तो उतनी छोटी जब वेवलेंथ रिफ्लेक्ट होगी तो वो आपको कलर के रूप में दिखाई नहीं देगी, क्योंकि वो आपके विजिबल स्पेक्ट्रा में ही फॉल नहीं करेगी। क्या बात चमक रही है आपको? जबकि कोलाइडल पार्टिकल जो होते हैं, जो कोलाइडल पार्टिकल होते हैं, इनके साइज यदि देखे जाए तो एक नैनोमीटर से लेके हजार नैनोमीटर तक इनके साइज होते हैं। तो इनमें वो लाइट रिफ्लेक्ट होगी, इन पार्टिकल से लाइट रिफ्लेक्ट होगी और वो आपके आंखों पे आके पड़ेगी। क्योंकि हर दिशा में रिफ्लेक्ट हो रही है तो आप 90 डिग्री पे भी खड़े हुए तो भी आपको कलर के रूप में दिखाई देगी। क्या बात क्लियर है बेटा? तो आप ये बोलोगे सर ये तो आ गया समझ में, कोई दिक्कत नहीं है।
तो फिर सस्पेंशन में क्या प्रॉब्लम है? वहाँ भी तो टिल्डन इफ़ेक्ट दिखाओ, वहाँ तो पार्टिकल का साइज़ बड़ा है, क्या दिक्कत है आपको? हज़ार नैनोमीटर से बड़ा साइज़ है, उससे टकराएगा तो वो भी तो रिफ्लेक्ट होगा। ऐसे कैसे कर रहे हो कि रिफ्लेक्ट नहीं होगा? बिल्कुल रिफ्लेक्ट होगा, हंड्रेड परसेंट रिफ्लेक्ट होगा। तो बोलोगे फिर यहाँ टिल्डन इफ़ेक्ट क्यों नहीं देता दिखाई? तो उसका कारण ये बेटा, इन पार्टिकल्स का साइज़ इतना बड़ा है कि ग्रेविटी के अंदर तुरंत जो है सेटल हो जाते हैं। तो जब पार्टिकल रहेगा ही नहीं तो टिल्डन इफ़ेक्ट कहाँ से देगा दिखाई? अरे बोलो आया कि नहीं आया? सुनो, तुम क्या करो, ऐसे ही एक सोल्यूशन बना लो। तुम क्या करो, ऐसा ही एक सोल्यूशन बना लो कोलाइडल साइज़ का, ठीक है बेटा? और इसके अंदर बहुत हल्का वाला कचरा डाल लो, बहुत हल्का वाला कचरा डाल लो। अब उसका साइज़ तो बड़ा है, उसका साइज़ तो बड़ा है, तो आप देखना जैसे ही वो बीम ऑफ़ लाइट उस कचरे को टकराएगा बच्चे, आपको बहुत जोरदार चमक देगी दिखाई, बहुत जोरदार चमक देगी दिखाई, लेकिन वो चमक कंटिन्यूअस नहीं है, वो फट से थोड़ी देर बाद नीचे सेटल डाउन भी हो जाएगा। तो हम बोलते हैं लार्जर साइज़ में टिल्डन इफ़ेक्ट नहीं देता है दिखाई। मोर डोमिनेटली कहाँ देता है टिल्डन इफ़ेक्ट दिखाई बेटा? कोलाइडल साइज़ के पार्टिकल्स में मोर डोमिनेटली हमको टिल्डन इफ़ेक्ट देता है दिखाई। वो भी कहाँ ज़्यादा, लायोफिलिक में कि लायोफोबिक में? चलो कॉमन सेंस लगाओ, किसमें ज़्यादा देगा दिखाई, लायोफिलिक में कि लायोफोबिक में? तो लायोफिलिक में तो मीडियम क्या होता है बेटा? मीडियम होस्टाइल होता है फिलिक में कि मीडियम फ्रेंडली होता है? मीडियम होस्टाइल होता है कि मीडियम फ्रेंडली होता है फिलिक में? मीडियम फ्रेंडली होता है। और जहाँ मीडियम फ्रेंडली हो वहाँ लोग इकट्ठे नहीं होते हैं। तो लायोफिलिक में जो कोलाइडल पार्टिकल्स होते हैं उनके साइज़ रिलेटिवली छोटे होते हैं, जबकि फोबिक में साइज़ रिलेटिवली थोड़े बड़े होते हैं। तो फोबिक में हमको जनरली टिल्डन इफ़ेक्ट देखने को ज़्यादा मिलता है। क्या मेरी बात सबको चमक गई है बेटा? सबको समझ में आ गई है? कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं है? चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़े तो टिल्डन, अच्छा एक टिल्डन कोन आपने देखी होगी कभी कभी आप देखना बेटा, किसी एक ऐसे रूम में जाओ जहाँ पर रोशनी ऊपर के एक छेद से आती हो और बाकी पूरा अंधेरा हो, तो आपको दिखेगा वहाँ पे टिल्डन कोन हमको देती है दिखाई। यही टिल्डन कोन हमको टॉकीजों में भी देती है दिखाई यदि आपने देखा हो तो, है ना। और यही टिल्डन कोन जहाँ बहुत ऊँचे ऊँचे पेड़ होते हैं तो उनसे जो रोशनी अंदर की ओर नीचे की ओर आती है तो वहाँ पर भी एक कोन दिखाई हमको देता है, उसको बोलते हैं टिल्डन कोन। और जो अफेक्ट जिसके कारण देती दिखाई वो होता है टिल्डन अफेक्ट। क्या मेरी बात सबको समझ में आ रही है? बोलो बेटा, हो गया? तो टिल्डन इफ़ेक्ट बढ़िया, ओके हो गया बेटा टिल्डन इफ़ेक्ट, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब टिल्डन इफ़ेक्ट इस बात पे भी निर्भर करता है, आगे बढ़ते हैं और एनसीईआरटी आगे कर देते हैं। हाँ, Tyndall effect can be observed during the projection of picture in the cinema hall during scattering of light by the dust and smoke particle present over there. Tyndall effect is observed only when following two conditions are satisfied. आप कभी भी बोल सकते हो मेरे से, सर डस्ट और स्मोक के पार्टिकल तो बड़े होते हो, कोलाइडल साइज के थोड़ी ना होते हैं। देखो पहली बात तो कोलाइडल साइज के ही आप याद करो, कल डस्ट और स्मोक एग्जाम्पल का में बोला था मैंने आपको, क्या कोलाइड में एग्जाम्पल बोला था, याद करो बेटा, आठ बताए थे आपको एग्जाम्पल, बताए थे ना, बताए थे ना बच्चों, तो डस्ट और स्मोक उसी का एग्जाम्पल आ जाएगा। चलो, Tyndall effect is observed only when following two conditions are satisfied. एक बात, the diameter of dispersed particle is not much smaller than wavelength of light used. ये तो नॉर्मल ऑप्टिक्स का नियम है कि यदि डायमीटर जो है और वेवलेंथ यूज जो है उसके बीच में अंतर बड़ा हुआ तो हमें चीज रिफ्लेक्ट नहीं होगी और हमें वो दिखाई नहीं देगी। याद करो chapter atomic structure, Heisenberg uncertainty principle, जो सर ने, जब मैंने आपको एटॉमिक स्ट्रक्चर के बारे में यदि कुछ बताया है तो उसमें ये बात बताई होगी, और यदि मैंने नहीं पढ़ाया है तो उसमें नहीं बताया होगा। लेकिन आपने एटॉमिक स्ट्रक्चर के अंदर ये बात पढ़ी हुई है कि इलेक्ट्रॉन से लाइट रिफ्लेक्ट बैक तभी होती है जब हम उस लाइट की एनर्जी को बहुत ज्यादा या वेवलेंथ को बहुत ज्यादा कम कर देते हैं, तो उस कारण क्या होता है, एनर्जी बढ़ जाती है और फिर ब्ला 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 चीजें आ जाती है। मैं उसमें नहीं जाना चाह रहा हूँ, टॉपिक से हम डेविएट हो जाएँगे। यही चीज आपने ऑप्टिक्स में भी बेटा पढ़ी है, ऑप्टिक्स में भी आपने पढ़ा हुआ है कि कोई चीज रिफ्लेक्ट होने के लिए जिस चीज पे आके वो लाइट पड़ रही है उनके साइज के ऑर्डर समान प्रकार के होने चाहिए। The refractive index of disperse phase and dispersion medium differs greatly in magnitude. Disperse phase और डिस्पर्शन मीडियम के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ग्रेटली डिफर करने चाहिए। और बेटा यही कारण है कि हमें ज्यादा टिल्डन इफेक्ट देखने को लायोफोबिक में मिलता है देन फिलिक, क्योंकि फिलिक का डिस्पर्स्ड फेज और डिस्पर्शन मीडियम के बीच के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का अंतर कम होता है, जबकि फोबिक में अच्छा खासा अंतर होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में। किसके? डिस्पर्स फेज और डिस्पर्स मीडियम के। किसमें? लायोफोबिक में। इसलिए टिल्डन इफेक्ट में भी यदि किसी ने पूछा कि मोर डोमिनेंटली कहां मिलता है, फिलिक में के फोबिक में, तो आपको बोलना है फोबिक में। चलो आगे बढ़ते बेटा। Tyndall effect was used, uh, distinguish between the colloidal particle and true solution. True solution में टिल्डन इफेक्ट हमको, uh, मतलब रेयरली, रेयरली नहीं मिलेगा, मतलब नहीं मिलेगा देखने को, आप ये बोल सकते हो। बहुत ही, बहुत ही, बहुत ही कम जो है, uh, रिफ्लेक्ट, uh, वो, uh, स्कैटरिंग होती है लाइट की। खैर, Zsigmondy used Tyndall effect to set up an apparatus known as ultra microscope. An intense beam of light was focused on colloidal solution containing, contained in a glass vessel. एक लाइट को फोकस किया उसने, एक ग्लास वेसल लिया था जिसके अंदर कोलाइडल सॉल्यूशन रखा हुआ था। The focus of light is then observed with microscope at right angle to the beam.
Individual colloidal particle appears as bright stars against the dark background. एक बात मैं आपको बता दूं बेटा, ये लाइट जो रिफ्लेक्ट होती है वो हमको दिखाई देती है, और मैंने आपको बोला था कि कोलाइडल साइज का पार्टिकल लाइट को हर दिशा में रिफ्लेक्ट करता है, तो 90 डिग्री से देखने पे भी हमको लाइट दिखाई देगी, जबकि ट्रू सोल्यूशन में सिर्फ लाइट जिस दिशा में जा रही है उसी दिशा में देखने पर हमको जो है आ, दिखाई देगी लाइट। यदि हम जो है 90 डिग्री पे चले जाएंगे तो हमें कुछ भी दिखाई नहीं देगा वहां पर। ठीक है बेटा। Now ultramicroscope does not render actual colloidal particle, है ना, एक्चुअल कोलाइडल पार्टिकल को नहीं दिखाता है वो, वो सिर्फ स्कैटर्ड लाइट को दिखाता है। इसलिए ultra microscope do not provide any information about the size and the shape of colloidal particle. ठीक बेटा, अब आते हैं अपन लोग कलर पे। कलर कैसे दिखता है, तो हम जानते हैं the color of colloidal solution depends upon the wavelength of light scattered by the dispersed particle. अरे भाई, जो वेवलेंथ स्कैटर हुई है वही तो हमारे पास आएगी, और जो वेवलेंथ आएगी वही उसी के करस्पॉन्डिंग कलर हमको दिखाई देगा, है ना। The wavelength of light further depends upon the size and the nature of the particle. Particle कौन सी साइज की वेवलेंथ को रिफ्लेक्ट बैक करेगा वो भी डिपेंड करता है साइज ऑफ the particle पे, वो अपने ही ऑर्डर की वेवलेंथ को रिफ्लेक्ट बैक करेगा, समझ रहे हो। Then the color of colloidal solution also changes with the manner in which the observer receives the light. ये सब फिजिक्स हो रहा है बेटा, है ना, कि वो ट्रांसमिटेड लाइट से देख रहा है, कि वो जो है वो आ, किस तरीके से उसको देख रहा है, वो ट्रांसमिटेड लाइट से देख रहा है या रिफ्लेक्टेड लाइट से देख रहा है। यदि ट्रांसमिटेड लाइट देखेगा तो अलग कलर दिखाई देगा, यदि रिफ्लेक्टेड लाइट देखेगा तो अलग कलर दिखाई देगा। जैसे कि गोल्ड सॉल होता है, वो लाल कलर का दिखता है हमको। गोल्ड सॉल किस कलर का दिखता है? लाल कलर का। As the size of particle increases उसका कलर पर्पल हो जाता है, फिर ब्लू हो जाता है और फाइनली गोल्डन हो जाता है। तो कोई पूछे आपको कि जब गोल्ड सॉल हम देखते हैं तो इनिशियली उसका कलर कैसा होता है, तो इनिशियली वो लाल दिखता है, फिर पर्पल दिखता है, मतलब पर्पल दिखता है, फिर नीले कलर का दिखता है और फाइनली गोल्डन दिखता है। देखो कितनी मजेदार स्टोरी है, लड़कियों के लिए तो ये विशेष बात हो गई कि यदि बिल्कुल एकदम तैयार होना, ताजा ताजा चालू ही छुआ है ना, तो हमको कैसा दिखेगा वो, हमको लाल कलर का दिखेगा, फिर पर्पल, फिर ब्लू और फाइनली जाके गोल्डन दिखेगा। क्लियर है बेटा? जैसे जैसे size of the particle increase होता जाएगा। चलो अगली बात पे चलते हैं, ब्राउनियन मोशन। ब्राउनियन मोशन क्या होता है? जो कोलाइडल सॉल्यूशन होते हैं, यदि हम उसको अल्ट्रा माइक्रोस्कोप की मदद से देखें तो हम देखेंगे कि वो धक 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 zigzag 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 motion करते हैं। अच्छा याद करो बेटा, लास्ट टाइम तुम लोग जब टॉकीज गए थे और तुम्हें एक सेकंड का टाइम मिला था इधर उधर देखने का, तो तुमने ऊपर की तरफ देखा होगा बेटा, तो वहां से ऐसे लाइट आ रही होगी और जहां लाइट आ रही होती है वहां बहुत सारे मॉलिक्यूल्स ऐसे डस्ट पार्टिकल zigzag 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 करते रहते हैं। देखा था कि नहीं देखा था?
अंधेरे कमरों में भी आपने देखा होगा यदि ऊपर से रोशनी आ रही है तो जितने एरिया से वो टिल्लन कोन बन रही है वहां पे आपने देखा होगा कि खूब सारे मॉलिक्यूल जो है, खूब सारे डस्ट पार्टिकल जिग जग जिग जग जिग जग जिग जग कुछ इस तरीके से कर रहे हैं ना बेटा। हाँ, तो उसको बोलते हैं ब्राउनियन मोशन। उसको रॉबर्ट ब्राउन ने पहली बार ऑब्जर्व किया था। और ये ब्राउनियन मोशन इस बात पे डिपेंड करता है कि साइज ऑफ पार्टिकल क्या, विस्कोसिटी ऑफ द सोल्यूशन क्या। यदि साइज ऑफ पार्टिकल छोटा होगा तो बराबर ब्राउनियन मोशन ज्यादा होगा या कम होगा? यदि साइज ऑफ पार्टिकल छोटा होगा तो ब्राउनियन मोशन ज्यादा होगा या बड़ा होगा तो ज्यादा होगा? ऑब्वियस सी बात है, छोटे जो होते हैं वो ज्यादा मटकेंगे इधर के उधर, तो ब्राउनियन मोशन स्मॉल में ज्यादा होगा। ठीक है बेटा। और विस्कोसिटी कम होगी तो ज्यादा यहां वहां जा पाएगा, विस्कोसिटी ज्यादा होगी तो मीडियम उसको बांध के रखेगा। हम्म, आगे Brownian movement has been explained to be due to the unbalanced bombardment of particle by the molecule of dispersion medium. क्या हुआ? ये कोलाइडल पार्टिकल है, डिस्पर्शन मीडियम है, उसके मॉलिक्यूल ने देखा अरे कोलाइडल पार्टिकल, एक थप्पड़ कुदा दिया उसको, एल था, तो वो क्या करेगा, वो दूसरे से जाके टकराएगा, वो तीसरे से जाके टकराएगा। क्या बात समझ में आ रही है? तो डिस्पर्शन मीडियम के जो पार्टिकल हैं वो क्या करते हैं, ये ब्राउनियन मोशन को इंड्यूस करते हैं। The Brownian movement has a steering effect which do not permit the particle to settle down. और जैसे ही पार्टिकल नीचे बैठने लग जाता है वैसे ही मीडियम क्या करता है, उसको उठा देता है। जैसे आपकी मम्मी आपको सुबह सोते से उठा देती है, है ना, वैसे वो आपको रात में तो सोने देती है, लेकिन इधर सोचो क्या कंडीशन है, जैसे ही वो सोने के लिए गया उसको दे थप्पड़ मारा और उसको ऊपर उठा दिया, फिर सोने के लिए गया फिर थप्पड़ मारा फिर ऊपर उठा दिया। बोलो बेटा क्या बात क्लियर है सब लोग को? क्या बात क्लियर है सब लोग को? तो डिस्पर्शन मीडियम इनको सेटल नहीं होने देता है। अब सोचो नेक्स्ट बात, charge on colloidal particles. Colloidal particle always carry electrical charge. सुनो बेटा क्या चल रहा है टॉपिक आपको पता है, याद है आपको टॉपिक क्या चल रहा है? प्रॉपर्टीज ऑफ कोलाइडल सॉल्यूशन चल रहा है। जो लास्ट प्रॉपर्टी आपने पढ़ी वो एक तरह की मैकेनिकल प्रॉपर्टी है, उसके पहले आपने ऑप्टिकल प्रॉपर्टी पढ़ी, उसके पहले आपने फिजिकल प्रॉपर्टी पढ़ी थी, याद आया तुम लोगों को? और अब आप पढ़ने जा रहे हो चार्ज ऑन कोलाइडल पार्टिकल। तो आपको पता है कि जो कोलाइडल पार्टिकल होते हैं they always carry a electrical charge, वो अपने ऊपर एक इलेक्ट्रिकल चार्ज को कैरी करते हैं। The nature of these charge is same as the particle in the given colloidal solution. देखो अब थियोरेटिकली इसको पढ़ने की ज्यादा जरूरत नहीं है, इस एग्जाम्पल पे चलते हैं। एक है पॉजिटिव चार्ज सॉल्ट्स और एक है नेगेटिव चार्ज सॉल्ट। जब ये बनते हैं ना तो ये क्या करते हैं, कॉमन आयंस को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। जैसे मान लो A L two O three dot X S two है, C R O three dot X S two है, F E two O three dot X S two है, ये पॉजिटिवली चार्ज सॉल्ट है। तो इसका मतलब क्या हुआ होगा, यदि मान लो हमने जो है इनको बनाया किस चीज से, मान लो हमने इसको F E C L three की रिएक्शन करा दी किसके साथ में, वाटर के साथ में, F E O H whole thrice बनाया, जिसने कि Fe2O3 XS2O बन गया, ठीक है बेटा। तो क्या होगा, उसके चारों तरफ कौन चीज अरेंज हो जाएगी, वही पार्टिकल्स, जो पार्टिकल इधर है ना, एक कॉमन आयन, कॉमन आयन कौन सा होगा, Fe plus three, क्योंकि FeCl3 तुमने लिया था, FeCl3 में पानी को मारा था, समझ रहे हो बात को। खैर इधर आप ये एग्जाम्पल्स को ऐसे ही याद रखना है। एल्युमिनियम के ऑक्साइड पॉजिटिवली चार्ज सॉल्ट्स होते हैं और सॉरी मेटल के ऑक्साइड्स, मेटल के ऑक्साइड्स क्या होते हैं, पॉजिटिव चार्ज सॉल्व होते हैं, जबकि मेटल के सल्फाइड क्या होते हैं, नेगेटिव चार्ज सॉल्व होते हैं। बेटा कितनी बकबक कर लें, एग्जाम्पल ऐसे ही आना है, समझ रहे हो आप मेरी बात को। पढ़ाने के लिए बहुत है मेरे पास, बस बात यह है कि मैं ये सोचता हूँ जितना ज्यादा ज्ञान बांटूँगा उतना ज्यादा आपको सब्जेक्ट से और पेपर से दूर भटका दूँगा। पेपर में आना ही एग्जैक्ट यही वाली लाइन है जो इधर लिखी हुई है ना। तो पॉजिटिव चार्ज सॉल्व क्या होते हैं और नेगेटिव चार्ज सॉल्व क्या होते हैं, सबसे पहले ये देख लें। इसका एक्सप्लेनेशन आगे चल के दिया हुआ है, चिंता ना करें। सबसे पहले एग्जाम्पल याद कर लो, क्योंकि टपकने की पूरी उम्मीद होती है एग्जाम्पल के, है ना। हाइड्रेटेड मैग्नीशियम ऑक्साइड, क्या बोला मैंने, मेटल के ऑक्साइड किस टाइप के सॉल्व होते हैं, पॉजिटिव चार्ज। मेटल के सल्फाइड किस टाइप के होते हैं, नेगेटिव चार्ज होते हैं। तो क्या ये बात सबको याद हो गई? मेटल के ऑक्साइड कैसे सॉल्व होते हैं, पॉजिटिव चार्ज। मेटल के सल्फाइड कैसे होते हैं, नेगेटिव चार्ज, क्योंकि जो सल्फाइड होते हैं उनके ऊपर सल्फाइड एब्जॉर्ब होता है और सल्फाइड के ऊपर कौन सा चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज। और मेटल के जो ऑक्साइड्स होते हैं उनके ऊपर जो चीज एब्जॉर्ब होती है वो मेटल कैटायन एब्जॉर्ब होता है, इसलिए वो कैसे होते हैं, पॉजिटिवली चार्ज होते हैं। ठीक है, ओके बेटा। अब basic dye stuff like methylene blues है example, metal like copper silver gold. अब ये कॉपर सिल्वर गोल्ड जितने भी है ना, इनके ऊपर अपन नेगेटिव चार्ज सॉल्ट्स को ऐड करते हैं बच्चों, सल्फाइड्स को ऐड करते हैं, तब जाके स्टेबलाइज होते हैं, वरना गोल्ड गोल्ड से कंबाइन हो जाएगा। तो आगे चल के टॉपिक आएगा स्टेबलाइजेशन ऑफ कोलाइडल सॉल्यूशंस, उसमें ये सारी बातें आएँगी कि नेगेटिव चार्ज ये सॉल्व कैसे बनते हैं। नहीं तो आपके दिमाग में आएगा कि गोल्ड का सॉल्व नेगेटिव चार्ज कैसे हो सकता है, गोल्ड के ऊपर कहाँ नेगेटिव चार्ज होता है। तो गोल्ड के ऊपर नहीं होता है, लेकिन उस पर अपन कोई एजेंट मिलाते हैं और वो एजेंट ही इनको जो है स्टेबलाइज करता है, वरना गोल्ड गोल्ड से कंबाइन हो जाएगा और प्रेसिपिटेट होने लग जाएगा। क्लियर है बेटा? चलो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हीमोग्लोबिन of blood is positively charge salt. लेकिन यदि कोई आपसे ये पूछ ले ब्लड प्रोटीन्स कैसे होते हैं, तो वो नेगेटिव चार्ज सॉल्व हो जाएगा बेटा, ठीक है ना। वैसे यदि कोई ओवरऑल ब्लड बात करे तो कायदे की बात यह है कि यदि सिर्फ ब्लड की बात की जाए तो ब्लड ओवरऑल कैसा होगा, वो नेगेटिव चार्ज होगा, क्योंकि ब्लड में प्रोटीन्स होते हैं और हमारा जो, आ, जो प्रोटीन्स होते हैं उनके ऊपर जो मेन चार्ज बना हुआ है वो नेगेटिव चार्ज बना हुआ है, क्योंकि ब्लड का पीएच जो होता है हाईली स्लाइटली अल्कलाइन पीएच होता है, तो उसके चलते जो होता है नेगेटिव चार्ज होल्ड करता है जो प्रोटीन के मॉलिक्यूल्स होते हैं जो ब्लड के अंदर होते हैं। और मेनली जो ब्लड में मॉलिक्यूल्स घूम रहे हैं वो क्या है, बहुत सारे अमाउंट में प्रोटीन घूम रहा है, ठीक। तो हीमोग्लोबिन इन ब्लड पूछेगा तो the best example is पॉजिटिव चार्ज सॉल अपन को बोलना है। आना वही है जो एनसीईआरटी में दिया है, इसलिए आप तो याद रखो haemoglobin in blood is example of positive charge sols. ठीक बेटा, आगे starch, gum, gelatin, clay, charcoal, they all are example of what? They all are example of negatively charge salt. इतनी देर से मैंने पेपे क्यों किया? मैं चाहता तो आपसे नहीं बोल सकता था, इसको पढ़ लेना एक बार खुद बोल सकता था ना बेटा। एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल क्यों कराऊं, एग्जाम्पल आप खुद कर लेना, लेकिन ये एग्जाम में टपक सकता है, इसलिए हमें डिस्कस करना चाहिए और आपको भी पढ़ना चाहिए। जिन बच्चों को ये गलतफहमी रहती है सिर्फ इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग पढ़ना है, अरे अभी तो क्या कहते हैं SURFACE CHEMISTRY चल रहा है उसको कौन पढ़े, ये तो इंटरेस्टिंग नहीं है SURFACE CHEMISTRY, तो बेटा फिर तो एग्जाम में निपट जाओगे। एक क्वेश्चन सरफेस से भी आएगा, एक क्वेश्चन किसी ऐसे चैप्टर से भी आएगा जिसमें आपको इंटरेस्ट है। तो हमको सारे चैप्टर्स को बराबरी से ट्रीट करना है और यही एग्जाम होता है। चलो भाई, the charge on sol particle is due to, क्यों होता है चार्ज सॉल पार्टिकल पे? It is due to one और more reason, ways due to the electron capture of sol particle during electrodispersion of metals. देखो क्या होता है, चार्ज क्यों होता है, इसमें कई कारण हैं, जिसमें बेस्ट कारण है प्रेफरेंशियल एड्सॉर्प्शन थ्योरी जो नीचे दी हुई है वही हमको लेनी है। प्रेफरेंशियल एड्सॉर्प्शन थ्योरी ये क्या कहती है, थोड़ी देर पहले भी मैंने आपको बताया, कॉमन आयंस एड्सॉर्ब हो जाते हैं। ये क्या कहती है कि जब कोई सॉल बनता है तो जो कॉमन आयन होता है वो एड्सॉर्ब हो जाता है। अब सुनो, एग्जाम्पल से चलेंगे तो ज्यादा समझ में आएगा। Let us take the example. जैसे मान लो बेटा मेरे पास AgNO3 था, AgNO3 मतलब सिल्वर नाइट्रेट था बच्चों, और किसी ने मेरे को Ki दे दिया। अब इसमें उसने एक्सेस में Ki दिया, ये इंपॉर्टेंट है कि एक्सेस में क्या था, एक्सेस में Ki दिया तो क्या AgI बन जाएगा बच्चों? और एक्सेस में Ki है मतलब बचेगा क्या, बचेगा क्या, बचेगा KNO3 और Ki, बचेगा क्या KNO3 और Ki। AgI तो प्रेसिपिटेट बन गया। इलेक्ट्रोलाइट कौन सा है, K plus nitrate और आयोडाइड, क्योंकि ये सब तो वाटर सॉल्युबल है, KNO3 भी वाटर सॉल्युबल है और Ki भी वाटर सॉल्युबल है, तो इलेक्ट्रोलाइट क्या है, K plus nitrate और आयोडाइड। अब इन तीन में से कॉमन कौन सा है, क्या आयोडाइड कॉमन है तो वो एड्सॉर्ब हो जाएगा। अरे बोलो बच्चों, तो इसके ऊपर कौन सा चार्ज आ जाएगा, क्या इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा बेटा, क्या इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा बच्चों? बिल्कुल नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। ठीक है, अब सोचो यदि मान लो बेटा एक्सेस में Ki नहीं होता, एक्सेस में AgNO3 होता तो भी AgI बन जाता, लेकिन Ki पूरा खत्म हो जाता क्योंकि एक्सेस में था।
अब इलेक्ट्रोलाइट क्या बचता? अब बचता Ag plus nitrate, Ag plus बचता और नाइट्रेट बचता। इसमें से कॉमन कौन है? क्या इसमें से कॉमन Ag plus है? अच्छा लास्ट वाले मैंने गलती कर दी बेटा, मैंने वहाँ बोला कि नाइट्रेट बचेगा। आ, हाँ नाइट्रेट तो बचेगा, के एन ओ थ्री नाइट्रेट बचेगा, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि के एन ओ थ्री बनेगा ना, आ, उसमें ए जी एन ओ थ्री में के आई था, तो ए जी आई बन गया होगा और के एन ओ थ्री बना होगा। हाँ के प्लस भी था, नाइट्रेट भी था और वहाँ पे आयोडाइड भी था, वो सही था, जो भी एक्सप्लेन किया था एकदम सही था। अभी इधर आ जाओ बेटा, इधर ए जी आई बन गया, के आई पूरा खत्म। बोलो बच्चों बनेगा क्या? अच्छा सुनो, केमिकल रिएक्शन करा देते हैं, नहीं तो फिर कुछ गलती हो जाएगी। ए जी आई बना और क्या बना? के एन ओ थ्री बना। चलो भाई के एन ओ थ्री बना। अब क्या क्या इलेक्ट्रोलाइट बचे? के प्लस बचा, नाइट्रेट बचा, एजी प्लस बचा और नाइट्रेट बचा, ये वाले में से, क्योंकि ये एक्सेस में। एड्सॉर्ब कौन सा होगा? जो कॉमन होगा। कॉमन कौन सा है? एजी प्लस है। तो क्या एजी प्लस आके यहाँ पे एड्सॉर्ब हो जाएगा बच्चों? तो बिल्कुल एजी प्लस एड्सॉर्ब हो जाएगा। और कैसा सोल्यूशन बन जाएगा बेटा? क्या पॉजिटिव चार्ज सॉल्व बन जाएगा इस बार? जल्दी हाउ कर दो। क्या इस बार पॉजिटिव चार्ज सॉल्व बन जाएगा बेटा? बिल्कुल hundred percent positive charge solve अब की बार बन जाएगा। तो क्या तुम लोग ये बात समझ में आ गई? क्योंकि ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में टपक सकता है बेटा, और जरूरी नहीं बिल्कुल एग्जैक्ट ऐसे ही टपके। अरे बोलो आया कि नहीं आया? एक चीज को एक्सेस में ले लेगा, ठीक है, वो क्या करेगा तुमको AgNO3 दे देगा और KI दे देगा, इसकी मोलैरिटी दे देगा, इसकी मोलैरिटी दे देगा, इसका वॉल्यूम दे देगा, इसका वॉल्यूम दे देगा, दोनों को मिक्स कर देगा, पता लग जाएगा कैसा बनेगा। पॉजिटिव चार्ज के नेगेटिव चार्ज सॉल्व बता सकते हो फिर कैसा बनेगा। मान लो इसकी मोलैरिटी बोलते हैं पॉइंट फाइव और इसका वॉल्यूम बोल दिया टू लीटर, इसकी मोलैरिटी बोल दी पॉइंट वन और वॉल्यूम बोल दिया टेन लीटर। बताओ नेगेटिव चार्ज सॉल्व बनेगा कि पॉजिटिव चार्ज सॉल्व बनेगा? शायद मैंने कुछ गड़बड़ कर दिया, टेन लीटर की जगह कुछ और ले लेते हैं बेटा, इसको मैं फाइव लीटर ले लेता हूँ, पॉइंट वन। अब कौन सा बनेगा जल्दी बोलो? अब बनेगा पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि AgNO3 के मोल ज्यादा है। पॉइंट फाइव इंटू टू बराबर वन और पॉइंट वन इंटू फाइव बराबर पॉइंट फाइव, मतलब के आई एक्सेस में नहीं है, एक्सेस में AgNO3 है, तो पॉजिटिव चार्ज सॉल्व बनेगा। और यदि इसकी जगह मैं यहाँ पंद्रह लीटर कर दूँ तो पंद्रह लीटर कर दूँ तो नेगेटिव चार्ज सॉल्व बनेगा। क्या सबको बात क्लियर है बच्चों? बिल्कुल क्लियर है। आओ मिटा दे, ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, इस पर खूब क्वेश्चन एग्जाम में आता ही आता है। चलो भाई और ज्ञान की बातें करते हैं और ज्ञान प्राप्त करते हैं, ठीक है। हम्म, ये एजीआई वाला हो गया।
अब सुनो क्या होता है कि एक फर्स्ट लेयर बन जाती है, जैसे हमने देखा कि आयोडाइड उसके चारों तरफ आ गया, मान लो एक्सेस में के आई था तो हमने क्या बनाया, एजीआई बनाया, ये बना दिया, इसके चारों तरफ आयोडाइड आ गया, ये इसकी फर्स्ट लेयर हो गई बेटा, ये इसकी कौन सी लेयर हो गई, फर्स्ट लेयर हो गई। इस फर्स्ट लेयर के ऊपर एक सेकंड लेयर भी जमती है, इस फर्स्ट लेयर के ऊपर एक सेकंड लेयर भी जमती है। जो फर्स्ट लेयर होती है वो रिलेटिवली मजबूत होती है, जो सेकंड लेयर होती है वो रिलेटिवली मोबाइल होती है। पहली वाली लेयर थोड़ी फिक्स्ड होती है, सेकंड लेयर थोड़ी मोबाइल होती है। और ये जो इलेक्ट्रिकल डबल लेयर बनती है इसको बोलते हैं हेलमोल्ट्ज इलेक्ट्रिकल डबल लेयर। देखो, having acquired positive or negative charge by selective adsorption on the surface of colloidal particles as stated above, the layer attracts counter ion. मतलब जो पहली लेयर बनी आपकी, सेकंड लेयर अपने काउंटर आयन को अट्रैक्ट करेगी। आयोडाइड तो आके एब्जॉर्ब हो गया मान लो, अब वो क्या करेगा, के प्लस को भी बुलाएगा, बोलेगा आ जाओ के प्लस तुम भी आ जाओ, मेरे ऊपर तुम बैठ जाओ, तो डबल लेयर बन गई। ठीक है बेटा, इसमें पहली लेयर जो होती है वो ज्यादा फर्मली फिक्स होती है, तो उसको बोलते हैं फिक्स्ड लेयर, और जो दूसरी लेयर होती है वो जनरली मोबाइल होती है। Since separation of charge in a seat of potential, क्योंकि सेपरेशन ऑफ चार्ज है, एक तरफ पॉजिटिव चार्ज ऊपर नेगेटिव चार्ज, या नेगेटिव चार्ज ऊपर और नीचे पॉजिटिव चार्ज, या वाइस वर्सा, ठीक। तो क्या यहाँ पर मोबाइल मतलब चलित होती है, चलती है, फिक्स्ड नहीं होती है, मजबूत नहीं होती है। बताते हैं बेटा मोबाइल कैसे, just wait for some time, है ना। अब क्या होता है कि यहाँ एक पोटेंशियल डेवलप हो जाता है, the charge of opposite sign on a fixed and diffuse part of the double layer results in a difference of potential between the layer. क्या आयोडाइड की लेयर, उसके ऊपर पोटेशियम की लेयर, क्या दोनों लेयर पे अपोजिट चार्ज है, तो एक पोटेंशियल विकसित हो गया। इस पोटेंशियल को बोलते हैं इलेक्ट्रोकाइनेटिक पोटेंशियल और जीटा पोटेंशियल। सुनो बेटा, किसी ने पूछा मोबाइल कैसे, तो क्या होता है बेटा कि यदि मान लो हमने इलेक्ट्रोफोरेसिस किया, अभी थोड़ी देर में आने वाला है वो, यहाँ पर एक इलेक्ट्रोड लगा दिया, यहाँ पे एक इलेक्ट्रोड लगा दिया, ये आयोडाइड ऊपर है मतलब नेगेटिव चार्ज लेयर है, करेक्ट है, और इसके ऊपर आके कौन एब्जॉर्ब हो जाएगा, के प्लस एब्जॉर्ब हो जाएगा, ठीक। जब हम यहाँ पर लगाया क्या, ये एनोड हो गया और ये वाला कैथोड हो गया, ये कैथोड और ये एनोड, और सर्किटिंग कर दी आपने इधर टर्म तुम, ठीक है। तो क्या होगा, ये जो ऊपर वाली लेयर है बेटा वो मोबाइल है तो वो इस तरफ चली जाएगी और ये आयोडाइड के साथ इस तरफ चला जाएगा। मेरी बात समझ में आई तुम लोगों को कि नहीं आई? तो कौन सी लेयर ऊपर से सरक के चली गई सांप की तरह? ऊपर वाली लेयर गई, हाँ ना बोलना पड़ेगा, ऊपर वाली लेयर यहाँ से चली गई बच्चों, तो इसलिए हम इस लेयर को बोल देंगे this is mobile layer. Okay okay, चलो आगे बढ़े और आगे बढ़े।
चलो बेटा इसके बाद आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं तो हम समझेंगे कि हाँ, the while the second layer is mobile, which, uh, which is also termed as diffuse layer. Mobile layer को diffuse layer भी बोलते हैं। Since separation of charge, okay, ये तो हो गया इलेक्ट्रोकाइनेटिक पोटेंशियल, या फिर इसको बोलते हैं जीटा पोटेंशियल, जो दो लेयर्स के बीच में पोटेंशियल का डिफरेंस होता है। ठीक बेटा, अच्छा आगे बढ़ते हैं। आगे आता है एक फिनोमेना जिसको बोलते हैं electrophoresis. The existence of charge on colloidal particle is confirmed by a process called as electrophoresis experiment. When electric potential is applied across the, चलो इसको दूसरे पेज पे ले चलते हैं, वहां डायग्राम होगा उसका, ये रहा डायग्राम। इलेक्ट्रोफोरेसिस का क्या मतलब है, बात को ध्यान से समझना। बहुत सरल है बेटा। अपन ने कोलाइडल सॉल्यूशन ले लिया और उसमें अपन ने दो इलेक्ट्रोड प्लेटिनम के लटका दिए, है ना, इनर्ट होता है प्लेटिनम, वो सही रहेगा, एनोड और कैथोड। और हम देखेंगे एनोड की तरफ नेगेटिव वाला पार्ट चला जाएगा और कैथोड की तरफ पॉजिटिव वाला पार्ट जाना चालू हो जाएगा, और चार्जेस जो होंगे यहाँ पर डिस्चार्ज आकर के हो जाएंगे। इस फिनोमिना को बोलते हैं इलेक्ट्रोफोरेसिस। अरे बोलो आया कि नहीं आया? क्या बात क्लियर है सब लोग को? नेगेटिव चार्ज चला जाएगा एनोड की तरफ और पॉजिटिव चार्ज चले जाएंगे किसकी तरफ? कैथोड की तरफ। नेगेटिव चार्ज यदि हुआ कोलाइडल सोल्यूशन, तो कोलाइडल सोल्यूशन में जो कोलाइडल पार्ट है वो एनोड की तरफ चला जाएगा, और जो उसके ऊपर सेकेंडरी लेयर थी <coughs> सॉरी, वो कहां चली जाएगी? वो कैथोड की तरफ चली जाएगी। ठीक है बेटा, चलो अब एक टर्म होता है इलेक्ट्रो ऑस्मोसिस। इलेक्ट्रो ऑस्मोसिस का क्या मतलब होता है? इलेक्ट्रो ऑस्मोसिस का ये मतलब होता है जब मीडियम आगे बढ़ता है, ना कि कोलाइडल सॉल्यूशन। ऐसा कर दिया तुमने, मान लो ये कंपार्टमेंट बना दिया तुमने, ये कंपार्टमेंट है, इस कंपार्टमेंट में तुमने कोलाइडल सॉल्यूशन भरा हुआ है, इसके अंदर पानी है, इसके अंदर पानी है, इधर ले जाकर के तुमने कहीं पे इलेक्ट्रोड लटका दिया एनोड कैथोड, और इसमें कोलाइडल पार्टिकल्स भरे हुए हैं विथ ऑल सोल्यूशन। ठीक, अब ये जो है हरे कलर की एनिमल मेम्ब्रेन है, तो आपको पता है कोलाइडल साइज के पार्टिकल तो यहाँ से जा नहीं सकते, तो मीडियम के अंदर भी चार्ज होता है, तो मीडियम इधर से इधर की ओर माइग्रेट करेगा, इसको बोलते हैं electro osmosis. Colloidal particle migrate नहीं करेंगे, डिस्पर्शन मीडियम माइग्रेट करेगा, इसको बोलते हैं इलेक्ट्रो ऑस्मोसिस। क्या बेसिक टर्मिनोलॉजी समझ में आई क्या होता है इलेक्ट्रो ऑस्मोसिस? डिस्पर्शन मीडियम का मूवमेंट जब होता है without the movement of colloidal solution, that is called as electroosmosis. एक था इलेक्ट्रोफोरेसिस और एक है इलेक्ट्रोऑस्मोसिस। ये लो भाई, ये electroosmosis. The movement of particles, colloidal particles is prevented by some suitable membrane. मैंने एनिमल मेम्ब्रेन लगा दी विद सम सूटेबल मीन्स बोला उसने, है ना। It is observed that dispersion medium begins to move in an electric field. The phenomena is called as electroosmosis. हाँ, पूरा मीडियम मूव नहीं हो जाएगा, generally it is the movement of the electrolytes. ठीक है बेटा, it is the movement of the electrolytes, है ना। उसके साथ जो भी छोटा मोटा मीडियम का मूवमेंट हो वो होगा, पूरा मीडियम मूव नहीं होगा। ठीक है बेटा, चलो आगे बढ़ते हैं। ओके बेटा, हाँ, कोएगुलेशन और प्रेसिपिटेशन। अब हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं कोएगुलेशन और प्रेसिपिटेशन। अब तक हमने अलग-अलग टर्मिनोलॉजीज पढ़ी है, जिसमें कि प्रॉपर्टीज पढ़ ली हमने, उसके बाद में हमने फॉर्मेशन पढ़ा कोलाइडल पार्टिकल्स का, चार्ज ऑन कोलाइडल पार्टिकल्स पढ़ा था लास्ट टॉपिक। उसके बाद हम आगे बढ़े, चार्ज के बारे में हमने पढ़ा, जीटा पोटेंशियल पढ़ा, इलेक्ट्रोकाइनेटिक पोटेंशियल, इलेक्ट्रोऑस्मोसिस पढ़ा, इलेक्ट्रोफोरेसिस पढ़ा। ठीक है बेटा, अब हम क्या पढ़ने वाले हैं? अब हम पढ़ने वाले हैं कोएगुलेशन और प्रेसिपिटेशन। अब कोलाइडल सोल्यूशन जो बना हुआ है उसको कोएगुलेट कर रहे हैं या उसको प्रेसिपिटेट कर रहे हैं या उसको खत्म कर रहे हैं, उसको डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। कैसे करते हैं? The stability of lyophobic sol is due to presence of, क्यों स्टेबिलिटी होती है लायोफोबिक सॉल्स की, है ना। देखो बेटा, दो टाइप के सॉल्स होते हैं, एक होता है फिलिक और एक होता है फोबिक। फिलिक की जो स्टेबिलिटी होती है वो तो अपने मीडियम के कारण ही होता है, क्योंकि मीडियम ही उसके चारों तरफ प्रेजेंट होता है। तो कोई भी जब इलेक्ट्रोलाइट आएगा और वो अपोजिट, चल थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं उसके बाद समझाता हूँ फिलिक का, क्योंकि, अ, नहीं तो डबलिंग हो जाएगी, है ना। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, थोड़ा फिनोमिना समझ में आ जाए कैसे प्रेसिपिटेशन होता है, तो फिर फिलिक के बारे में बताना ज्यादा आसान रहेगा। चलो पहले फोबिक की बात करते हैं। जो फोबिक होता है, लायोफोबिक पार्टिकल्स होते हैं, उनकी स्टेबिलिटी क्यों होती है? क्या तुम्हें पता है वो स्टेबिलिटी चार्ज के कारण होती है? अरे भैया, गोल्ड के मॉलिक्यूल इधर घूम रहे थे, क्या वो आपस में कोलाइडल साइज के पार्टिकल गोल्ड के आपस में फ्यूज होकर के प्रेसिपिटेट बना सकते थे? खूब सारे घूम रहे थे तो हाँ ना बोलना पड़ेगा। बोलो भाई, क्या वो फ्यूज हो सकते थे? हो सकते थे फ्यूज, और कोलाइडल सोल्यूशन खत्म हो जाता, और कोलाइडल सोल्यूशन खत्म हो जाता। वो खत्म ना हो उसके लिए हमने एक व्यवस्था करी। कुछ लोग ऐसे हैं ना, कसम से वो कुछ भी नहीं बोलते, मतलब एकदम गुमसुम चुपचाप ऐसे बैठे रहते हैं, पता नहीं क्या हो गया है, मतलब इस टाइप से, है ना। कुछ लोग ही जवाब देते हैं ज्यादा। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। जितना जवाब दोगे उतना ज्यादा आपको इंटरेस्ट भी आता है और उतना ज्यादा हमको आ, समझ में भी आता है, है ना बेटा? बिल्कुल। चलो आगे बढ़ते हैं। अब सुनो, ये लो, ये लो, और कुछ लोगों का कंप्यूटर अलाउ नहीं करता, मुझे पता है वो भी।
ये अपन क्या करते थे इसके चारों तरफ, ये मैंने लाल लाल कलर का क्या बना दिया, हम नेगेटिव चार्ज पार्टिकल्स डाल देते थे, यहाँ पे सल्फाइड फल्फाइड डाल देते थे, सल्फाइड सल्फाइड आ जाता, sulphide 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 आ जाता था, याद करो। तो गोल्ड गोल्ड से तो कंबाइन हो जाता, गोल्ड गोल्ड से तो कंबाइन हो जाता, लेकिन क्या हुआ, ये चार्ज ने कंबाइन नहीं होने दिया। क्या बात समझ में आई? गोल्ड गोल्ड से तो कंबाइन हो जाता, लेकिन चार्ज ने कंबाइन होने नहीं दिया। क्या बात क्लियर है बच्चों? तो चार्ज ने कंबाइन नहीं होने दिया था। अब यदि मान लो हमें ये कोलाइडल सॉल्यूशन को खत्म करना है तो हम क्या साजिश कर सकते हैं? क्या हम इस चार्ज को खत्म कर दें? क्या हम इस चार्ज को खत्म कर दें तो कोलाइडल पार्टिकल, कोलाइडल सॉल्यूशन खत्म हो जाएगा? बिल्कुल कर सकते हैं। अब चार्ज खत्म करने का क्या तरीका है? अपोजिट चार्ज को मिला दो। चार्ज खत्म करने का क्या तरीका है? अपोजिट चार्ज को मिला दो, वो उसको खुद ही न्यूट्रलाइज कर देगा। समझे? The process of settling of colloidal particle is called as coagulation or precipitation of the salt. The coagulation of lyophobic salt can be carried out by following ways. Number one, electrophoresis. लो भाई, इलेक्ट्रोफोरेसिस कर दो। इलेक्ट्रोफोरेसिस से क्या होगा भाई? इलेक्ट्रोफोरेसिस का मतलब ये हुआ कि जब आपने इलेक्ट्रोफोरेसिस करोगे तो क्या अपोजिट इलेक्ट्रोड्स पे इधर पहुँच गए थे बेटा, याद करो, एक तरफ एनोड पे पहुँच गया, कैथोड पे पहुँच गया, वो उसके टकले के चार्ज को क्या करेगा, न्यूट्रलाइज कर देगा। जब चार्ज न्यूट्रलाइज हो जाएगा तो कोलाइडल कोलाइडल पार्टिकल खत्म, क्योंकि आपस में बहुत सारे कोलाइडल पार्टिकल आपस में मिल जाएँगे। आया कि नहीं आया? और कोलाइडल सॉल्यूशन खत्म हो जाएगा। तो इलेक्ट्रोफोरेसिस के द्वारा चार्ज खत्म कर सकते हो। दूसरा, by mixing opposite charge sol, ये बात तो अपन कर चुके हैं। जैसे आपके पास सल्फाइड प्रोटेक्ट कर रहा है, आप क्या करो, सल्फाइड प्रोटेक्ट कर रहा है, आप कोई पॉजिटिव वाला डाल दो, mixing hydrated ferric oxide with arsenic sulphide. अब तू सोच, एक पॉजिटिव चार्ज सॉल है, याद करो मैंने आपसे बोला था कि जो मेटल के ऑक्साइड होते हैं, जो ऑक्साइड्स होते हैं वो क्या बनाते हैं, क्या ऑक्साइड जो होते हैं वो पॉजिटिव चार्ज सॉल्ट बनाते हैं और सल्फाइड नेगेटिव चार्ज सॉल्ट बनाते हैं। तो इन दोनों को आपस में मिक्स कर दो तो एक दूसरे के टकले के चार्जेस को न्यूट्रलाइज कर देंगे और डेफिनेटली जो है कोलाइडल पार्टिकल खत्म हो जाएँगे, कोलाइडल सोल्यूशन खत्म हो जाएगा। फिर आता है बॉइलिंग। अरे जब बॉइलिंग करेंगे तो जो लेयर ऊपर सेट हो गई है, अरे बॉइल करने पे टेम्परेचर बढ़ेगा ना, और टेम्परेचर बढ़ेगा तो ऊपर की लेयर डिस्टर्ब हो सकती है, ऊपर की लेयर डिस्टर्ब हो जाएगी तो चार्जेस चले जाएँगे, चार्जेस चले जाएँगे तो जिनके कारण दो कोलाइडल पार्टिकल्स के बीच नफरत थी वो कारण चला गया, अब उसमें स्नेह हो जाएगा और कोलाइडल सोल्यूशन खत्म। बाय परसिस्टेंट डायलिसिस, डायलिसिस में क्या होता है, सबसे पहले डायलिसिस में हम जब प्यूरिफिकेशन कर रहे थे कोलाइडल सोल्यूशन का, तो उसमें एक पॉइंट आता है डायलिसिस। डायलिसिस में वही एक एनिमल मेम्ब्रेन लगा दी इधर, यहाँ भर दिया पूरा कोलाइडल सोल्यूशन, इससे इलेक्ट्रोलाइट बाहर निकल जाता है। याद करो इलेक्ट्रोडायलिसिस आज ही पढ़ाया था मैंने आपको, निकल जाता है। ये तो यहाँ तक तो बिल्कुल सही था, कोई दिक्कत नहीं थी, कोई परेशानी थी, लेकिन आप इलेक्ट्रोडायलिसिस करते ही गए, करते ही गए, करते ही गए, तो इधर के जितने आयंस थे वो सब बाहर भग जाएँगे। उसके बाद भी बाहर से बुलाया जा रहा है, वो कह रहे हैं आओ आओ आयंस आओ, तो क्या होगा, इसके गंजे पे जो आयंस बचे हुए हैं अब वो भी जाना चालू कर देंगे। अरे बोलो यार, पहले तो जो सोल्यूशन में एक्सेस में इलेक्ट्रोलाइट है वो चला जाएगा क्योंकि वो किसी से बंधा नहीं है, तो वो आसानी चला जाएगा। लेकिन यदि आपने रिपीटेड इस प्रोसेस को किया तो जो फ्री थे वो तो चले गए, वो तो खत्म हो गए, अब जो जुड़े हुए हैं वो जाना चालू हो जाएँगे। तो इसलिए कहते हैं कि प्यूरिफिकेशन जब करते हैं ना कोलाइडल सोल्यूशन का, तो अपन बहुत ज्यादा भी प्यूरिफिकेशन नहीं करना है, नहीं तो पता लगा प्यूरिफाई करते करते कोलाइडल सोल्यूशन ही खत्म हो गया। अरे आया आया बेटा, इसलिए डायलिसिस को एक हद तक ही करना चाहिए, नहीं तो कोलाइडल सोल्यूशन खत्म हो सकता है। चलो, बाई एडिंग द इलेक्ट्रोलाइट, ये बात तो सबसे पहले आपको समझ में आ चुकी है, adding the electrolyte, opposite charge का इलेक्ट्रोलाइट मिलाओ और प्रेसिपिटेट बनाओ। चलो भैया, When excess of electrolyte is added, the colloidal particles are precipitated. The reason is that the colloidal interact with the ions carrying the opposite charge, और फिर क्या होता है, उनके बीच इंटरेक्शन होता है, कोगुलेशन हो जाता है। ठीक, अब इस फिनोमिना को आ, एक आ, उन्होंने बताया साइंटिस्ट ने, जिनका हार्डे सुल्जे रूल उन्होंने बताया इसके बारे में। It is been observed generally that greater the valence of flocculating ion added. बेटा अपोजिट वाले को आ, मतलब अपोजिट चार्ज का आयन आपको मिलाना पड़ता है। मान लो आपका नेगेटिव चार्ज सॉल है, मान लो आपके पास नेगेटिव चार्ज सॉल है, तो उसको प्रेसिपिटेट करने के लिए पॉजिटिव आयन मिलाना पड़ेगा, तो आप ये तीन आयन को मिला दो, aluminium plus three, barium plus two और सोडियम प्लस वन। ठीक है, तो पावर किसकी ज्यादा होगी, एल्युमिनियम प्लस थ्री की ज्यादा होगी। बेटा इनकी पावर ना एक दूसरे में खतरनाक रूप से डिफरेंस होता है। फोर्थ पावर के ऑर्डर पे ये बढ़ता है, फोर्थ पावर के ऑर्डर पे वेरिएशन आता है। समझ रहे हो बात को? तो थिंग इज दैट आप तो मोटा मोटा ये समझ लो, इनकी प्रेसिपिटेटिंग पावर में Na plus है और बेरियम प्लस प्लस है, इनकी प्रेसिपिटेटिंग पावर में 50-50 गुना तक अंतर हो सकता है। समझ गया आप मेरी बात को बेटा? ओके। और एल्युमिनियम प्लस थ्री में और ज्यादा गुना अंतर होगा, मतलब प्रपोर्शन में नहीं चलेगा, भयंकर प्रपोर्शन में चलता है। ठीक है ना? चलो, ऐसा मैंने एक बुक में पढ़ा, इट इज फोर्थ पावर के प्रोपोर्शनल होता है। ठीक है बेटा, चलो खैर, बहुत ज्यादा टेक्निकल होके भी फायदा। Coagulating power of electrolyte is directly proportional to the fourth power of valency of the active ion. लेकिन बहुत ज्यादा एग्जाम में एनसीईआरटी से आगे पूछ नहीं रहे, कौन टेंशन ले है। तो क्या बात समझ में आ गई बेटा, किसकी पावर ज्यादा है, क्योंकि इसी पे क्वेश्चन सेट हो जाएगा। जल्दी बोलो आओ, इसी पे क्वेश्चन सेट हो जाएगा, कर दोगे?
नेगेटिव चार्ज सॉल्ट को कौन प्रेसिपिटेट कराएगा, पॉजिटिव चार्ज सॉल्ट को कौन प्रेसिपिटेट कराएगा, ये भी कर दोगे, है ना। चलो भाई अब जल्दी से पढ़ लेते हैं फ्लॉकुलेटिंग पावर क्या होता है। तो वो कहता है the minimum concentration of electrolyte in millimole required to cause precipitation of salt in 2 hours is called as is called as coagulating value. The smaller the quantity required, इसको अपन क्या बोलते हैं, कोएगुलेटिंग वैल्यू बोलते हैं, या अपन एक और टर्म यूज करते हैं फ्लॉकुलेशन पावर। ठीक है बेटा, यदि मैं कुछ गलत ना बोल दिया मैंने तो yes, flocculation power term use करते हैं। अच्छा, अब आप खुद ही सोचो, इनमें से पहली बात क्या बोल रहा था, minimum concentration of electrolyte in millimole per litre required to cause precipitate of salt in 2 hour is called as coagulating value. Minimum कितना ज्यादा, मिनिमम। अच्छा, जिसका आ, आप एक बात समझो, किसकी कोएगुलेटिंग पावर ज्यादा होगी, जिसकी फ्लॉकुलेट, किसकी कोएगुलेशन पावर ज्यादा होगी, जिसकी कोएगुलेटिंग वैल्यू कम है या ज्यादा है? अरे भाई मुझे बताओ, जिसकी कोएगुलेटिंग वैल्यू कम है उसकी फ्लैकुलेशन पावर ज्यादा होगी, या जिसकी कोएगुलेटिंग वैल्यू ज्यादा है उसकी फ्लॉकुलेशन पावर ज्यादा होगी? जिसकी कम है उसकी ज्यादा होगी, जिसकी कम है उसकी ज्यादा होगी। देखो minimum concentration of electrolyte required, कितना कम कंसंट्रेशन लगा, मतलब जितना कम कंसंट्रेशन लगा प्रेसिपिटेट कराने के लिए, मतलब उसमें उतनी ही ज्यादा पावर थी प्रेसिपिटेट बनाने की। ठीक है ना बेटा, हो गई ना बात। चलो आगे बढ़ जाते हैं। कोएगुलेशन ऑफ लायोफिलिक सॉल्ट्स। अब लायोफिलिक सॉल्ट्स का जो कोएगुलेशन है वो हम कल से पढ़ सकते हैं। वैसे लायोफिलिक सॉल्ट्स के कोएगुलेशन में कुछ है नहीं है सच, लेकिन वो हम कल से पढ़ेंगे क्योंकि थोड़ा डिटेल में बताना पड़ेगा। आज का समय ऑलमोस्ट खत्म हो गया है और हम बहुत इंटेंसिटी के साथ पढ़ते हैं तो टाइम भी जो है ज़्यादा लगता, मतलब हमको ज़्यादा महसूस होता है। खैर चलो अब अपन इसको आज के लिए एंड करते हैं और कल जो है यहीं से चालू करेंगे कोएगुलेशन ऑफ लायोफिलिक सॉल्ट्स, उसके बाद प्रोटेक्शन ऑफ कोलाइड्स। आज के लिए विराम लेते हैं। Tata bye bye, see you. स्वस्थ रहें, मस्त रहें। और फर्स्ट वाला सेकंड वाला जिन्होंने नहीं देखा है वो जरूर देख लें उसको, है ना। फर्स्ट वाला पार्ट और सेकंड वाला पार्ट वो भी देख लें जरूर। ये थर्ड वाला पार्ट है इसका, ठीक है ना। चलो bye bye, tata, see you बच्चों, ओके।